हेलो स्टूडेंट्स, आज हम आप लोगों के लिए लेकर के आए हैं सुपर फास्ट सीरीज का अगला One Shot, जिसमें हम किरण प्रकाशिकी के बारे में बात करेंगे। पूरी प्रकाशिकी यूपी बोर्ड में तेरह नंबर में पूछी जाती है, जिसमें हम तरंग प्रकाशिकी और किरण प्रकाशिकी को अलग अलग सेपरेट करके पढ़ेंगे। आज हमारी क्लास केवल और केवल किरण प्रकाशिकी पर होगी, जिसमें हम अपवर्तन पढ़ेंगे, अपवर्तन के नियम पढ़ेंगे और प्रिज्म से अपवर्तन पढ़ेंगे, lens से अपवर्तन पढ़ेंगे, Vern vikshepan पढ़ेंगे, प्रकाशिकी यंत्र पढ़ेंगे, जिसमें मानव नेत्र और कुछ सूक्ष्मदर्शी, सरल सूक्ष्मदर्शी, संयुक्त सूक्ष्मदर्शी और खगोलीय दूरदर्शी के बारे में बात की जाएगी। तो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। तो सबसे पहले हेडिंग हमारी दी गई है कि प्रकाश का अपवर्तन क्या होता है। तो प्रकाश के बारे में थोड़ा सा आइडिया रहता है हमें हाई स्कूल से, और हम लोग पहले भी पढ़ चुके हैं, यहाँ सिर्फ रिवीजन कर रहे हैं, तो कुछ चीज़ों को डिटेल में ना लेकर के हम सीधे परिभाषाएं आगे बढ़ाते चले जाएंगे। तो प्रकाश का अपवर्तन क्या है? तो प्रकाश का अपवर्तन ये होता है, जब कोई प्रकाश किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है तो वह अपने मूल पथ से विचलित हो जाती है। प्रकाश की इसी परिघटना को हम प्रकाश का अपवर्तन कहते हैं। इस स्टेटमेंट को अगर हम लोग लिखें तो कैसे लिख सकते हैं कि अगर कोई प्रकाश किरण है, यहां पर ये है हमारे पास दो माध्यमों को पृथक करने वाली परिसीमा, जिसमें यहां पर है माध्यम एक, पहला माध्यम है, और यहां पर दूसरा माध्यम दे रखा है। इन दोनों माध्यमों में अगर बात किया जाए कि कोई प्रकाश किरण आकर के गिरती है, यहां पर कोई प्रकाश किरण आकर के टकराती है सतह के ऊपर, तो हम जानते हैं यहां पर हम अभिलंब खींचेंगे, यहां पर अभिलंब खींचेंगे। अब ये प्रकाश किरण क्या करेगी, अपने मार्ग से विचलित हो जाएगी। इसका पथ सीधे था, या तो ये इधर की तरफ चली जाती है या फिर ऐसा होता है कि इधर अभिलंब की तरफ झुक जाती है। तो आने वाली किरणों को हम कहते हैं आपतित किरण, आपतित किरण कहा जाता है। सतह के ऊपर जिस बिंदु पर टकराती है उसे आपतन बिंदु कहते हैं हम, ओ से लिखा जाता है। और यहां पर जो लंब लिखा लंब खींचा जाता है उसे हम कहते हैं अभिलंब, अभिलंब कहा जाता है। और ये क्या है? तो ये है अपवर्तित किरण, अपवर्तित किरण है। तो जब कोई प्रकाश किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है तो अपने मूल मार्ग से विचलित हो जाती है। प्रकाश की इसी परिघटना को हम क्या कहते हैं, प्रकाश का अपवर्तन कहते हैं। लेकिन प्रकाश का अपवर्तन जो ये हो रहा है, इसके लिए ये भी आवश्यक है कि विचलन हो। ऐसा भी हो सकता है कि विचलन ना भी हो। इसके लिए क्या होता है, नॉर्मल इंसिडेंस के बारे में बात की जाती है। नॉर्मल इंसिडेंस का मतलब यह है कि अगर ये सरफेस है, ठीक है, इधर पहला माध्यम है, इधर दूसरा माध्यम है, एक प्रकाश की किरण यहां सीधे आपतित हुई, ये प्रकाश की किरण मान लेते हैं आपतित हुई यहां पर इस तरह से नब्बे डिग्री पर अगर आपतित होती प्रकाश की किरण तो बिना विचलित हुए सीधे निकल जाती है। ठीक है, यहां पर बेंडिंग नहीं होती, यहां पर विचलन नहीं होता। इसे कहा जाता है अभिलंबवत, अभिलंबवत आपतन, नॉर्मल इंसिडेंस कहते हैं इसे। इस केस में क्या होगा, यहां पर आई की वैल्यू जीरो है, आर की वैल्यू भी जीरो रहती है। आगे बात करते हैं कि अभिलंबवत आपतन हो गया। यहां पर दूसरा होता है ग्रेजिंग इंसिडेंस। ये ऐसे कैसे होता है, देखो यहां पर कुछ इस तरह से कि अगर कोई यहां पर प्रकाश की किरण आती है तो ये इस पर टच करते हुए सीधे निकल जाती है, इसमें भी विचलन नहीं होता, तो इसे हम कहते हैं ग्रेजिंग इंसिडेंस। यहां पर यह अभिलंब खींचा जाएगा। एक अभिलंब होता है कि अगर कर्व सरफेस होती है, वक्राकार सतह होती तो उस पर अभिलंब कैसे खींचा जाता है। तो हम जानते हैं कि कोई भी वक्राकार सतह हो, जैसे यहां पर एक सतह दे रखी कुछ इस तरह की, ठीक है, इस सतह के ऊपर अगर कोई अभिलंब खींचा जाता है, जैसे यहां पर कोई प्रकाश की किरण आई इस तरह से गिर रही है यहां पर, ठीक है, और इस पर अगर अभिलंब खींचना हो तो इसका केंद्र कहीं पर होगा, मान लेते हैं यहाँ कहीं पर है, तो इस पर जब हम अभिलंब खींचेंगे तो इस तरह से अभिलंब खींचते हैं। ये अभिलंब खींच दिया, सेंटर से पास होगा। अब इसको दूर जाना होगा तो दूर जाएगी, पास जाना होगा तो पास चली जाएगी। वो तो निर्भर करेगा कि दोनों तरफ के माध्यम के apvrtnank क्या है, जिनके बारे में आगे बात की जाएगी। कोई भी सतह दी गई हो, अगर कोई सतह दी गई है, इस पर हमें अभिलंब खींचना है, जैसे यहाँ पर आकर के प्रकाश किरण आपतित होती है, हमें अभिलंब खींचना है, तो यहाँ कहीं पर अगर इसका सेंटर है इस वक्राकार सतह का, तो इसके सापेक्ष क्या होगा, इसमें इसको सीधे जाना चाहिए, सीधे जाएगी, नहीं तो इससे दूर की तरफ निकल जाएगी। तो वो निर्भर करेगा माध्यम कैसे दिए गए हैं। तो जब कोई प्रकाश किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है तो अपने मूल मार्ग से विचलित हो जाती है। प्रकाश की इसी परिघटना को प्रकाश का अपवर्तन कहते हैं। ठीक है, याद रखेंगे ये परिभाषा। अपवर्तन के नियम के बारे में बात करें तो हम लोग अपवर्तन के नियम जानते हैं कि दो अलग अलग माध्यम दिए जाएं और वो फिक्स रहें। पहला नियम अगर लिख लिया जाए, आपतित किरण, आपतित किरण, दूसरा होता है अपवर्तित किरण, अपवर्तित किरण तथा आपतन बिंदु पर अभिलंब, आपतन बिंदु पर अभिलंब, तीनों एक ही तल में होते हैं, तीनों एक ही तल में होते हैं। ठीक है, दूसरा पॉइंट क्या है, दूसरा नियम क्या कहता है, पहला नियम तो ठीक है, आपतित किरण, अपवर्तित किरण और आपतन बिंदु पर अभिलंब तीनों एक ही तल में होते हैं। जैसे यहां पर हम लोगों ने अभी बात किया कि ये आपतित किरण है, ये अपवर्तित किरण है, आपतन बिंदु पर जो अभिलंब खींचा गया, तीनों एक ही तल में होते हैं। ठीक है, आगे अगर बात किया जाए कि दूसरा नियम क्या है, दूसरे नियम को पहले स्टेटमेंट लिखने से पहले हम इसे समझते हैं क्या है। जैसे यहां पर हम लोगों ने इधर एक माध्यम लिया, दूसरा माध्यम ये है, अलग अलग माध्यम लिए गए, ये माध्यम फिक्स कर दिए जाएं, ये माध्यम फिक्स कर दिए गए कि ये दोनों माध्यम बदल नहीं रहे हैं। और यहां पर जो प्रकाश की किरण आकर के आपतित हो रही है उसका रंग निर्धारित है, मतलब इसका लैम्डा परिवर्तित नहीं हो रहा है, तो लैम्डा भी नियत है, नियत है। तो अब यहां पर कहा जाता है, इसकी डेफिनेशन क्या है वो सुनना चाहें तो सुन सकते हैं कि ये तो आपतन बिंदु हो गया, यहां पर हम अभिलंब खींच सकते हैं, बिल्कुल खींचेंगे, तो यहां पर आई बनेगा और इसको मान लेते हैं इधर सीधे जाना चाहिए था, ये अपने मार्ग से विचलित होकर इधर की तरफ चली गई, तो ये वाला जो कोण बनेगा इसे हम क्या कहेंगे, आर कहेंगे। तो कहते हैं दो दिए गए माध्यम के युग्मों for same pair of media, दोनों माध्यम अगर समान रहते दोनों तरफ के, और जो आपतित प्रकाश है उसकी तरंगदैर्घ्य नियत हो, मतलब उसका रंग निश्चित हो, तो कहते हैं यहां पर जो आपतन कोण की ज्या होता है साइन आई और अपवर्तन कोण की ज्या होती है जो साइन are, उसका जो अनुपात होता है वो नियत रहता है। यह है snell ka niyam. इसे क्या कहते हैं हम, snell ka niyam कहते हैं, snell ka niyam कहते हैं। अगर स्टेटमेंट लिखना चाहें तो लिख सकते हैं, दो निश्चित माध्यमों के लिए तथा समान समान जो रंग होता है तरंग दैर्घ्य या समान प्रकार की तरंग दैर्घ्य एक निश्चित तरंग दैर्घ्य के लिए आपतन कोण की ज्या और अपवर्तन कोण की ज्या का अनुपात सदैव नियत रहता है। अब अगर इसके बारे में यहां पर बात किया जाए कि ये अनुपात क्या है, तो यहां पर लिखा जाता है साइन आई डिवाइडेड बाय में साइन are बराबर sine i by sine r लिखेंगे तो आगे लिखना है हमें नियत, नियत रहने हैं तो नियतांक कोई आएगा, तो यहाँ नियतांक लिखा जाता है apvrtnank के रूप में, उसे लिखते हैं हम mu two by mu one. ये apvrtnank होता है इस माध्यम का म्यू वन का और ये होता है म्यू टू का, ठीक है। तो ये होते हैं apvrtnank. apvrtnank के बारे में अभी हम लोग बात करते हैं। तो ये है दूसरे माध्यम का apvrtnank, दूसरे माध्यम का apvrtnank, apvrtnank. और ये क्या है, ये है पहले माध्यम का apvrtnank, apvrtnank है। अगर बात किया जाए इसको थोड़ा डिटेल में लिखना चाहें, कभी कभी फार्मूले बन जाते हैं, तो याद रखने के लिए लिख सकते हैं साइन आई बटा साइन are बराबर, यहाँ क्या लिखा गया है म्यू टू बटा म्यू वन, ये तो होता ही है। इसके साथ रिलेट करके लिखना चाहें तो we one बटा we to लिखा जाता है और यहाँ पर लिखा जाता है lambda one divided by lambda two. अगर तरंग का गुण कंसीडर किया जाए तो लैम्डा भी परिवर्तित होगा, इससे लिखा जा सकता है। याद रखेंगे कि जब अपवर्तन की क्रिया होती है उसमें क्या होता है, केवल आवृत्ति, केवल आवृत्ति नियत रहती है, नियत रहती है, आवृत्ति नियत रहती है, बाकी सब कुछ परिवर्तित हो जाता है, वेग भी बदलता है, चाल भी बदलती है, तरंग दैर्ध्य भी परिवर्तित हो जाती है। ठीक है, तो ये होता है स्नेल के नियम का विस्तृत रूप। कभी कोई फार्मूला यूज करना पड़े स्नेल के नियम का तो यही फार्मूला हम यूज करेंगे। ठीक, आगे बढ़ते हैं। निरपेक्ष apvertnank, अभी apvertnank के बारे में बात की तो परिभाषित कर लेते हैं कि apvertnank क्या होता है, निरपेक्ष apvertnank क्या होता है। तो हम लोग डिफाइन करते हैं निरपेक्ष apvertnank, निरपेक्ष apvertnank, इसको एन से कुछ लोग लिखते हैं, कभी कभी बुक में लिखा होता है म्यू, तो हम लोग इन जनरल म्यू से लिखते हैं। तो म्यू बराबर होता है निर्वात में निर्वात में प्रकाश की चाल डिवाइडेड बाय माध्यम में प्रकाश की चाल, माध्यम में प्रकाश की चाल। अगर हम इसे सी से लिख दें और इसे वी से लिख देते हैं तो यहाँ से म्यू का फार्मूला निकल के आ रहा सी बाई we, और यहाँ से हम लोग निकालना चाहें तो निकाल सकते हैं माध्यम में चाल, ऐसा भी फार्मूला पूछा जाता है। तो माध्यम में चाल, किसी दिए गए माध्यम में चाल निकालना हो वी बराबर, तो इसे लिखते हैं सी बाई म्यू। यहाँ ऊपर वाले फार्मूले से रिजल्ट निकल के आ रहा देख सकते हैं। ठीक है, तो निरपेक्ष apvertnank क्या होता है? तो निर्वात में प्रकाश की चाल तथा उस दिए गए माध्यम में प्रकाश की चाल का अनुपात उस माध्यम का निरपेक्ष apvertnank कहलाता है। निरपेक्ष apvertnank तो लिख लेंगे, यहां पर याद रखना चाहें तो लिख सकते हैं म्यू जो एयर का होता है वो लगभग में एक लिया जाता है, one point zero zero eight something होता है, लेकिन एक लिया जाता है। म्यू कांच का इन जनरल जो लिखा जाता है ग्लास का, वो वन पॉइंट फाइव या तीन बटे दो लिखा जाता है, जो भी लिखना चाहें लिख सकते हैं। म्यू वाटर या जल का अगर ना दिया हो तो हम चार बटे तीन प्रयोग करते हैं। म्यू डायमंड का, heere ka दिया जाता है तो वो लिखा जाता है टू पॉइंट फोर के अप्रॉक्सीमेट वैल्यू देता है। ठीक है, तो ये apvertnank है, निरपेक्ष apvertnank जो याद रख सकते हैं, ये वायु के सापेक्ष लिखे गए होते हैं। यहां पर होता है रिलेटिव रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, रिलेटिव सापेक्ष, जब हम किसी के सापेक्ष apvertnank लिखते हैं, पहले माध्यम के सापेक्ष दूसरे का, दूसरे के सापेक्ष पहले का, तो उनको कैसे लिखा जाता है बात करते हैं। तो किसी ने कह दिया कि हम मान लेते हैं म्यू, यहां से ऐसे फिगर बनाते हैं, फिगर समझते हैं, ये प्रकाश की किरण यहाँ आ रही है, यहाँ अभिलंब खींचा गया, इधर चली गई, इसका apvertnank कितना दिया गया है म्यू वन, और इसका apvertnank दे रखा है म्यू टू। यहाँ पर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बताना है, एक मिनट, ये है पहले माध्यम के सापेक्ष, पहले माध्यम के सापेक्ष दूसरे माध्यम का apvrtnank, दूसरे माध्यम का apvrtnank. तो पहले माध्यम के सापेक्ष जब दूसरे माध्यम का apvrtnank लिखना होगा तो इसका नोटेशन देखो कैसे लिखा जाता है। दूसरे माध्यम का apvrtnank लिखना पहले माध्यम के सापेक्ष, तो इस तरह से लिखते हैं और इसका फार्मूला खोला जाता है, जो पीछे रहता है ऊपर रहता है, जो आगे होता है वो नीचे रहता है। ठीक, ऐसे लिख सकते हैं। अगर कोई कहता है कि नहीं दूसरे माध्यम के सापेक्ष पहले माध्यम का बताओ, तो दूसरे माध्यम के सापेक्ष पहले माध्यम का apvrtnank, तो ये mu one by mu two लिखा जा सकता है। एक सवाल है, ट्राई कर सकते हैं। म्यू दिया गया है ग्लास का तीन बटे दो, म्यू दिया गया है वाटर का चार बटे तीन, तो डब्लू म्यू जी निकाल लेना और जी म्यू डब्लू निकाल लेना। जल के सापेक्ष कांच का apvrtnank और कांच के सापेक्ष जल का apvrtnank निकालना है, निकाल सकते हो। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, parshvik visthapan के बारे में बात करते हैं। तो इसका फार्मूला क्या होता है वो तो बहुत आसान है, याद रख सकते हैं, लेकिन ये उत्पन्न कैसे होता है इसके बारे में बात करें तो अगर ये कोई ग्लास स्लैब है, कांच की पट्टिका है, ये ऐसी कोई कांच की पट्टिका है, यहां पर प्रकाश किरण आपतित होती है कोई, ये कोई प्रकाश किरण आपतित होती है, ये सीधे चली गई। यहां पर अगर हम लोग अभिलंब खींचेंगे, ये अभिलंब है, अलग कलर से बनाते हैं, ये अभिलंब खींच दिया गया। तो अगर अभिलंब खींचेंगे हम तो ये वायु से कांच में जा रही कांच की पट्टिका है जिसकी मोटाई हम लोगों ने टी मान रखी है। ठीक है, तो अभिलंब की ओर झुकेगी, अभिलंब की ओर झुकेगी। हम जानते हैं अगर सघन से विरल माध्यम में जाते हैं तो प्रकाश किरण क्या होती है, अभिलंब की ओर झुकती है। तो विरल से सघन में गए, प्रकाश की प्रकाश किरण अभिलंब की ओर झुक गई। अब अगर हम दूसरी सतह के ऊपर अभिलंब खींचें, यहाँ पर अगर अभिलंब खींचेंगे तो अगर यहाँ अभिलंब खींचेंगे तो अब क्या हो रहा होगा, अब प्रकाश की किरण कहाँ से कहाँ जा रही है, तो प्रकाश की किरण अब जा रही है सघन से विरल में। तो सघन से विरल में जब जाएगी तो अभिलंब से दूर हटेगी, तो अभिलंब से दूर हटेगी तो इसका पथ कुछ इस तरह से हो जाएगा। यहां पर यह आपतित किरण कहलाती है, आपतित किरण कहलाती है। और यहां पर यह जो किरण है अंदर, इसे हम अपवर्तित किरण कहते हैं। ये आई लिखा गया है हमारे पास वैल्यू, ये आर है और यहाँ पर ई लिखा जाता है, इसे हम कहते हैं निर्गत कोण, निर्गत कोण कहा जाता है। और निर्गत कोण ये बराबर किसके होता है, तो बराबर होता है ये आपतन कोण के, आपतन कोण के बराबर रहता है। ठीक है, अब यहां से एक बात देख सकते हैं, ये पथ था इसका और ऐसे जा रही है, तो इनके बीच में कुछ यहां पर विस्थापन आया। इस विस्थापन को हम d से लिखते हैं और इस d की वैल्यू अगर लिखी जाए तो d बराबर लिखा जाता है, यहाँ से फार्मूले से निकालना चाहे तो निकाल भी सकते हैं, एक मिनट में तुरंत निकल जाएगा। यहाँ इसे आगे बढ़ा लेते हैं, ये t है तो ये t बन जाएगा, ये साइन आई ये आई है तो ये वैल्यू कितनी लिखी जा सकती है, तो इस वैल्यू को हम लिख सकते हैं आई माइनस are लिख सकते हैं ना। तो ये हो गया P, यहाँ पर Q है, यहाँ पर R है, यहाँ पर S है, और इस वैल्यू को लिख देते हैं D, displacement हुआ है। तो यहाँ से सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कि ये R है तो हम यहाँ से क्यू आर की वैल्यू क्या लिख सकते हैं T के रूप में, तो आधार बटे कर्ण लगा सकते हैं। तो आधार की वैल्यू है T, कर्ण की वैल्यू पता नहीं, वो है Q into are, बराबर में क्या लिख सकते हैं, कॉस are लिख सकते हैं। तो यहाँ से क्यू आर की वैल्यू क्या मिल जाएगी, तो ये वैल्यू मिल जाएगी T divided by में कॉस are. ठीक, अगर इस वाले समकोण त्रिभुज में लगा लेते हैं साइन आई माइनस are, तो साइन आई माइनस are बराबर क्या लिखा जाता है, लंब बटे कर्ण, तो लंब हो जाएगा आर डी, तो ये हो जाएगा आर डी डिवाइडेड बाई में क्या लिखेंगे, तो क्यू आर लिखा जाएगा, क्यू आर की वैल्यू है टी डिवाइडेड बाई में यहां से लिख सकते हैं हम लोग कॉस इंटू are, तो आर डी की वैल्यू जो निकल के आएगी वो क्या निकल के आएगी, T into sine I minus R divided by में क्या लिख सकते हैं, कॉस are लिख सकते हैं। तो ये होता है parshvik visthapan का फार्मूला, ये होता है parshvik visthapan, विस्थापन का फार्मूला इस तरह से लिखा जाता है। तो ये फार्मूला कहाँ से आता है ये भी याद रखेंगे। और यहाँ पर कभी कभी ये पूछ लिया जाता है कि निर्गत कोण आपतन कोण के बराबर होता सिद्ध करो, सिद्ध भी किया जा सकता है snell ka niyam लगा करके। फार्मूला निकल के जो आया उसे याद रखेंगे। आगे बढ़ते हैं, वास्तविक गहराई तथा आभासी गहराई क्या होती है। जैसे हम लोग देखते हैं अपवर्तन की क्रिया में कि अगर किसी पानी का पानी भरा हो कहीं पर, उसका तल देखा जाए तो उसका तल गहरा जितना होता है उससे थोड़ा ऊपर उठा हुआ दिखाई देता है। कैसे दिखाई देता है उसके बारे में हम बात करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर एक सतह ले ली गई और यहाँ पर मान लेते हैं जल भरा हुआ है, ये जल भरा हुआ मान लिया, ये जल भरा हुआ है। अब यहाँ कहीं पर मान लेते हैं कोई ऑब्जेक्ट है, कोई वस्तु यहाँ कहीं पर रखी गई है। अब इसको हम देखना चाहते हैं बाहर से, तो इससे दो किरणें चलेंगी, हम लोग ऐसा तो जानते हैं, ऐसा आइडिया रहता है हमें। एक तो सीधे निकाल देते हैं ये प्रकाश की किरण यहाँ से गई, नॉर्मल इंसिडेंस हुआ तो जिधर रास्ते से जाना चाहिए था उधर रास्ते से सीधे चली गई, इसमें कोई विचलन नहीं हुआ। दूसरी प्रकाश किरण किसी भी अलग दिशा में गिरा लेते हैं, मान लेते हैं यहाँ से पास कर रही है तो ये प्रकाश किरण यहाँ पर जाएगी, लेकिन अब हम जानते हैं इस सतह के ऊपर अगर अगर अभिलंब खींचेंगे तो अभिलंब कैसा होगा, ये अभिलंब खींच दिया गया। हम ये देखना चाहते हैं कहाँ से प्रकाश किरण जा रही है, तो पानी से बाहर जा रही वायु में। तो पानी से वायु में जाने का क्या मतलब है, तो पानी से वायु में जाने का ये मीनिंग है कि प्रकाश की किरण अब सघन से विरल में जा रही है, तो सघन से विरल में जाएगी तो अभिलंब से दूर हटेगी, तो अभिलंब से दूर हटेगी तो कुछ इस तरह का पथ निकल के आएगा इसका। अब अगर यहाँ पर कोई ऑब्जर्वर है, यहाँ पर अगर कोई ऑब्जर्व करने वाला प्रेक्षक है, वो देख रहा है इस चीज़ को कि हाँ ये किरणें कहाँ से आ रही, तो उसे यहाँ से आती हुई नहीं दिखाई देंगी, ये किरण उसे यहाँ कहीं से आती हुई दिखाई देगी और इस वस्तु का प्रतिबिंब उसे यहाँ मिलेगा, यहाँ पर बनेगी इसकी इमेज, ये इमेज बनेगी। तो देखो था गहराई ज़्यादा दिख कम रहा है, तो यही कारण होता है कि आभासी गहराई वास्तविक गहराई से होती। हमें ये बताना है कि अगर इसका apvrtnank म्यू लिखा गया हो और इसकी जो वास्तविक गहराई है यहाँ से यहाँ तक की, इसको हम लोग लिखते हैं D actual A C T से, डी एक्चुअल हो गया, और यहाँ से यहाँ तक ये जो गहराई दिख रही वो तो आभासी गहराई है, तो ये डी अपरेंट हो गया, डी आभासी गहराई हो गया। इन दोनों में जो संबंध होता है उसके बारे में यहाँ से बात करें तो डी अपरेंट जो लिखा जाता है वो बराबर होता है D actual divided by mu. यहां से कह सकते हैं आभासी गहराई, आभासी गहराई बराबर होती है वास्तविक गहराई, वास्तविक गहराई बटे apvrtnank, apvrtnank. इस तरह से फार्मूला लिखा जाता है। तो फार्मूला काम करेगा, फार्मूला याद रख सकते हैं। एक और बात यहां से पूछी जाती है कि शिफ्ट कितना हुआ। शिफ्ट का क्या मतलब, विस्थापन कितना हुआ। ऑब्जेक्ट यहां थी, दिख रही है यहां, मतलब यहां पहले वस्तु थी, अब उसकी इमेज यहां बनी तो यही तो दिख रही होगी, तो यहां थी यहां दिख रही, तो यहां से लगा करके यहां तक की दूरी, दोबारा से यहां जो लिखा गया है यहां से लगा करके यहां तक की दूरी को हम कहते हैं विस्थापन। विस्थापन, वस्तु की स्थिति में विस्थापन, इसे हम लोग शिफ्ट लिखते हैं इंग्लिश में, शिफ्ट होती है। और ये शिफ्ट की वैल्यू कभी कभी पूछी जाए तो क्या बता सकते हैं, तो कहेंगे टोटल डी होगा, एक्चुअल जो दूरी होगी कुल, उसमें से क्या करते हैं डी अपरेंट को हटा देते हैं, ये निकल आएगा। तो डी एक्चुअल तो डी एक्चुअल है ही, डी अपरेंट की वैल्यू क्या है, डी एक्चुअल डिवाइडेड बाई में म्यू है, तो यहां से डी एक्चुअल को कॉमन ले सकते हैं, तो ये वैल्यू अभी एक यहां से देखें कितनी निकल के आएगी, तो डी एक्चुअल को कॉमन ले सकते हैं, तो वास्तविक जो गहराई उसे कॉमन ले लिया जाए तो यहां निकल के आएगा one minus one by mu का शिफ्ट निकल के आता है। तो ये होता है शिफ्ट, मतलब अगर कोई वस्तु डी गहराई में रखी गई है तो वो डी गहराई से नहीं इतना ऊपर उठी हुई दिखाई देती, तो इतना शिफ्ट होता है। आभासी और वास्तविक गहराई में संबंध होता है, पेपर में पूछा जाता है तो इसे लगा सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, एक बहुत ही महत्वपूर्ण गुण के बारे में बात करते हैं, परिघटना है जिसे हम कहते हैं poorn antrik paravrtan. तो ये कैसे ऑब्जर्व की जाती है, एक एक करके देखते हैं। तो इस घटना को हम लोग एक फिगर बना करके समझते हैं। फिगर ऐसा है कि यहाँ पर हम लोगों ने माध्यम मान रखा है कि इधर माध्यम है सघन और ऊपर जो दिया गया माध्यम है वो विरल माध्यम है। विरल माध्यम का apvrtnank लिख लेते हैं म्यू वन है, या फिर हाँ इसका apvrtnank लिख लेते हैं म्यू टू है। ठीक है, एक आपतित किरण यहां से आपतित होती है, ऐसे आपतित होती है। आपतन के बाद क्या होता है इसके साथ, अब विरल में जाएगी तो अभिलंब से दूर हटेगी, अभिलंब से दूर हट जाती है, ऐसा होगा। तो ये आपतित किरण थी, ये अपवर्तित किरण थी, ये आपतन कोण आई था, यही तो होगा। एक जब कोई प्रकाश किरण सघन से विरल माध्यम में जाती तो अभिलंब से दूर हट जाती है, और विरल से सघन में जाएगी तो अभिलंब की ओर झुकेगी। ठीक है, दूसरा केस ये है कि अगर इसमें आपतन कोण का मान थोड़ा बढ़ा दिया जाए, यहां से देखते हैं, अगर आपतन कोण का मान थोड़ा बढ़ा दें हम तो क्या होगा इसके साथ, तो आपतन कोण का मान अब की बार थोड़ा बढ़ा दिया गया तो प्रकाश किरण जो थी अपवर्तित प्रकाश किरण वो भी विचलित हो गई, थोड़ा दूर बढ़ गई है, दूर बढ़ गई है। यहां पर आई टू मान लेते हैं और ये I one है, तो यहां पर जो आई टू है वो बड़ा हो गया है किससे, I one से। और यहां पर क्या है, ये होगा आर वन और यहां पर ये हो जाएगा are to, तो are to भी बड़ा हो गया इस बार। तो जैसे जैसे हम आपतन कोण का मान बढ़ाते जा रहे हैं अपवर्तन कोण का मान बढ़ता जा रहा है। अब थोड़ा और बढ़ाया जाए तो अब थोड़ा और अगर हम बढ़ाएं, यहां से थोड़ी वैल्यू और बढ़ा दी जाए इसकी ऐसा, तो अगर ये वैल्यू इतनी बढ़ा दी जाए कि ये प्रकाश किरण इसी टेंजेंशियल डायरेक्शन में निकल जाए आगे की तरफ, कुछ इस तरह से, दूसरे माध्यम में ना जाए, उसकी सतह से होकर के निकल जाए, तो ये है अपवर्तित किरण, अपवर्तित किरण। तो यहां से एक चीज देख रहे होंगे, ये आपतित किरण है, आपतित किरण है। यहां पर जो आपतन कोण होता है, जिसके लिए यहां पर अपवर्तन कोण का मान नब्बे डिग्री लिखा जाए, इसी को कहते हैं आई सी, या फिर इसे सी कहते हैं, या फिर थीटा सी कहा जाता है। इन सब के नाम एक ही हैं, जिनको हम कहते हैं crantik kon, crantik kon कहा जाता है। अब इसको हम लैंग्वेज के फॉर्म में समझते हैं कि जब कोई प्रकाश किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाती है तो वह अभिलंब से दूर हट जाती है। सघन माध्यम में जैसे जैसे आपतन कोण का मान बढ़ता जाता है, विरल माध्यम में बनने वाले अपवर्तन कोण का मान बढ़ता जाता है। अब crantik kon की परिभाषा क्या लिखी जाती है, तो सघन माध्यम में बनने वाला वह आपतन कोण, सघन माध्यम में बनने वाला वह आपतन कोण जिसके लिए विरल माध्यम में बने बने अपवर्तन कोण अपवर्तन कोण का मान नब्बे डिग्री हो, उसे हम क्या कहते हैं, crantik kon कहते हैं। इसे हम crantik kon कहते हैं। तो परिभाषा अगर पूछी जाए तो यहां से बता सकते हैं। अब यहां से सबसे पहले हम बात करते हैं कि परिभाषा अगर लगाई जाए, यहां snell ka niyam लगाया जाए तो हम कहेंगे sine I C divided by sine R, R का मान तो नब्बे डिग्री हो गया, बराबर जिसमें जा रहे हैं वो म्यू वन है और जिससे जा रहे हैं वो म्यू टू है, तो इसे क्या लिखा जा सकता है, ये तो वन हो गया, तो साइन आई सी की वैल्यू निकल के आएगी mu two by mu one, और अगर वायु के लिए बात करें तो वन बाई इसे हम म्यू लिख सकते हैं। अगर विरल माध्यम की जगह वायु हो तो ऐसा लिखा जा सकता है। तो यहां से साइन आई सी का जो फार्मूला निकल के आता है वन बाई म्यू लिखा जाता है। यहां पर ये रिलेटिव रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है, वायु के सापेक्ष होता है। तो साइन आई सी की वैल्यू निकाल सकते हैं, तो यहां से crantik kon का मान निकाला जा सकता है। अब अगर बात किया जाए कि जो ये आपतन कोण है, इस आपतन कोण की वैल्यू को बढ़ा दिया जाए, आपतन कोण की वैल्यू को बढ़ा दिया जाए मतलब इतना, यहां से दोबारा बात करते हैं कि ये वैल्यू बहुत ज़्यादा कर दी गई आपतन कोण की, यहां पर जो आई है वो आई सी से बड़ा हो गया, crantik kon से बड़ा हो गया, तो प्रकाश सघन माध्यम में ना जा करके, वो विरल माध्यम में ना जाकर के सघन माध्यम में वापस लौट जाता है। इसी परिघटना को कहा जाता है poorn antrik paravrtan, परावर्तन, ठीक है, तो याद रखेंगे ये poorn antrik paravrtan हो गया। तो जब कोई प्रकाश किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है, आप सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाती है, तो अपने पथ से डेविएट होती, विचलित होती, मतलब अभिलंब से दूर हटती जाती है। जैसे जैसे आपतन कोण का मान बढ़ाते जाते हैं वैसे वैसे अपवर्तन कोण का मान बढ़ता जाता है। सघन माध्यम में बनने वाला वह आपतन कोण जिसके लिए विरल माध्यम में बने अपवर्तन कोण का मान नब्बे डिग्री होता है, crantik kon कहलाता है। यदि आपतन कोण का मान crantik kon से अधिक कर दिया जाए तो प्रकाश विरल माध्यम में ना जाकर सघन माध्यम में ही वापस लौट जाता है। प्रकाश की इस परिघटना को poorn antrik paravrtan कहते हैं। इसके उदाहरणों के बारे में बात करें तो हीरा इसकी वजह से चमकता है, ठीक है। दूसरी बात किया जाए तो रेगिस्तान में marichika ka bannna होता है, इसी की वजह से होता है। और प्रकाशिक तंतु ऑप्टिकल फाइबर जो होते हैं, प्रकाशिक तंतु इसी सिद्धांत पर आधारित होते हैं जिनमें सिग्नल ट्रांसफर किया जाता है। आगे बढ़ते हैं हम लोग, अनुप्रयोग यहां पर लिखे गए हैं एक एक करके। heere ka चमकना, heere ka चमकना। दूसरा पॉइंट अगर बात करें, दूसरा पॉइंट क्या है, marichika ka bannna, marichika ka bannna, रेगिस्तान में marichika ka bannna. तीसरा पॉइंट होता है प्रकाशिक तंतु, प्रकाशिक तंतु ऑप्टिकल फाइबर होते हैं। हीरा क्यों चमकता है, हम लोग जानते हैं कि अगर ऐसा कोई बनाया जाए, हीरे का कोई एक भाग बनाते हैं हम लोग, ऐसा कोई भाग, प्रकाश की किरण यहाँ पर आकर के आपतित हो और यहाँ पर हम लोग अभिलंब खींच देते हैं तो ये अभिलंब की ओर झुक जाती है, और यहाँ पर अगर दोबारा से अभिलंब खींचा जाता है, यहाँ पर अगर दोबारा से अभिलंब खींचा जाता है तो जो यहाँ आई बनता है वो ग्रेटर देन I सी हो जाता है, तो प्रकाश इसी में आगे की तरफ बढ़ता है। फिर यहाँ अभिलंब खींचते हैं, यहाँ पर I greater than I C हो जाता है, फिर प्रकाश इधर बढ़ता है, और इसी तरह से यहाँ पर I greater than I C हो जाता है और लगातार इसी में चलता रहता है। तो यहाँ पर इस तरह से इसे काटा जाता है इसके एक एज को कि प्रकाश एक बार इसके अंदर ट्रैप हो जाए तो लगातार इसके अंदर चलता रहता है, ठीक है, जिसकी वजह से हीरा चमकता है। marichika का बनना कैसे संभव होता है, तो अगर ये कोई सतह है, पृथ्वी की सतह है, और गर्म दिनों में क्या होता है, यहाँ विरल माध्यम बनता है और ऊपर बनता है सघन माध्यम। तो अगर ये ऊपर सघन माध्यम नीचे विरल माध्यम है, यहाँ कहीं पर हम खड़े हैं मान लेते हैं, यहाँ कहीं पर हम खड़े हैं, यहाँ पर एक पेड़ लगा हुआ है, ठीक है, ये ऐसा कोई पेड़ लगा हुआ है, यहाँ से प्रकाश किरणें आती हैं तो यहाँ से टकरा करके हमारी आंखों तक पहुँचती हैं, और इनको अगर देखा जाए तो ऐसा पता चलता है हमें कि ये पेड़ ऊपर ना दिख करके हमें नीचे की तरफ दिख रहा होगा, ये ऐसा होगा। तो ये इस तरह marichika बनती है। प्रकाशिक तंतु के बारे में अगर बात किया जाए तो ये कुछ ऐसे होते हैं ऑप्टिकल फाइबर, कुछ ऐसे, इनमें सिग्नल ट्रांसमिट करवाया जाता है कि अगर कोई प्रकाश की किरण आकर के इसके अंदर एंटर कर जाती है तो यहाँ पर भी I greater than I C हो जाता है और फिर आगे की तरफ ट्रांसमिट करता है, इस तरह से ट्रांसमिट करता रहता है, दूसरे एंड पर फिर कलेक्ट कर लिया जाता है। यहाँ पर I greater than I C रहता, हर एक अप, अप परावर्तन में I greater than I C रहता है। तो प्रकाशिक तंतु में इस तरह से सिग्नल चलते हैं और यहाँ पर ये हीरा चमकता है और यहाँ मरीचिका बनती है इस तरह से। नोट पॉइंट में एक कॉन्सेप्ट है जो याद रख सकते हैं। कॉन्सेप्ट क्या है कि अगर हम लोग ये कोई सतह मान लेते हैं, यहाँ पर पानी भरा हुआ है, कोई द्रव भरा दी भर दिया गया है, मछली है इसके अंदर, यहाँ कहीं पर वो मछली है, यह है फिश। ये बताना है कि ये मछली कितना एरिया ऊपर का देख सकती है। तो एक प्रकाश किरण सीधे निकल गई और दूसरी प्रकाश किरण अगर यहाँ पर जाकर के आपतित होती है तो यहाँ ये अभिलंब खींचा जाएगा, इसे हम आई लिखेंगे और ये अभिलंब से दूर हटेगी तो कुछ इस तरह से बनेगा यहाँ पर, और इस वाले कोण को हम क्या लिख देंगे, आर लिख देंगे। ठीक, अब यहाँ आई और आर कैसे होंगे उनके बारे में हम लोग बात कर लेते हैं। ये गहराई मान लेते हैं कितनी है, वो एच है, ये गहराई एच है। अगर snell ka niyam लगाया जाए सतह के ऊपर तो इसका apvrtnank अगर म्यू लिख लिया जाए तो हम यहाँ से कह सकते हैं साइन I divided by में साइन are बराबर क्या लिखा जा सकता है आगे, तो अधिकतम एरिया कवर करने की कंडीशन में यहाँ से सीधे सीधे हम बात करते हैं साइन आई की जो वैल्यू होगी, साइन आई सी की वैल्यू, उसे हम वन बाई म्यू लिख सकते हैं। सिंपल कि ये वाली जो सतह है वो कुछ इस तरह से हमें जाए कितना अधिकतम एरिया देख सकती है, तो यहाँ से जाने के बाद सतह के समांतर हो जाए, यहाँ से जाने के बाद सतह के समांतर हो जाए, तो ये जो क्षेत्रफल बनेगा यहाँ पर वृत्तीय भाग का वही देखा जा सकता है। तो साइन आई सी की वैल्यू यहाँ से निकाल ली गई। अब हम ये देखना चाहते हैं साइन आई सी यहाँ से तो निकाल लिया गया, अगर ये साइन आई है तो यहाँ से देख सकते हैं एकांतर कोण से ये भी साइन आई बनेगा, मतलब आई बनेगा। तो इसे क्या लिखा जा सकता है, मान लेते हैं इसकी त्रिज्या स्मॉल are है, तो हम यहाँ से लिख सकते हैं साइन आई बराबर लंब की वैल्यू क्या है, आर डिवाइडेड बाई कर्ण, यहाँ पर कर्ण लिखा जाएगा तो ये वैल्यू कर्ण लिखी जाएगी, कर्ण कितना होगा तो ये एच है, ये आर है, तो इसे लिख सकते हैं R square plus H square का अंडर रूट, इस तरह से लिख सकते हैं हम ये वैल्यू। तो इन दोनों को अगर हम बराबर कर दें, ये भी साइन आई सी ये भी साइन आई सी है, तो क्या निकल के आएगा one by mu is equal to R divided by यहाँ पर है R square plus H square, दोनों पक्षों का वर्ग कर दें तो वन बाई म्यू स्क्वायर बराबर निकल के आएगा आर स्क्वायर, यहाँ पर R square plus H square, multiply कराएं R square plus H square बटे आर स्क्वायर, इधर भेज देते हैं, बराबर वन बाई म्यू स्क्वायर बन जाएगा। अब म्यू स्क्वायर ये वैल्यू बनेगी इसको इधर भेज दिया, नीचे उतार दिया, ये म्यू स्क्वायर के बराबर निकल के आएगा। अब इसे सॉल्व करते हैं तो देखो वन बनेगा, इधर भेज देते हैं तो ये वैल्यू आएगी h square divided by r square बराबर म्यू स्क्वायर माइनस वन। तो यहाँ से आर बराबर क्या निकल के आएगा, h divided by root over mu square minus one. इतनी त्रिज्या के वृत्ताकार पथ को देख सकती है। अगर क्षेत्रफल यहाँ से निकालना चाहे तो पाई आर स्क्वायर बनेगा, तो ए बराबर पाई आर का स्क्वायर अगर यहाँ से निकालेंगे क्या बन जाएगा, h square divided by mu square minus one. इतना क्षेत्रफल देखा जा सकता है इस मछली के द्वारा। इस पर सवाल बने तो डायरेक्ट कर सकते हैं। अब यहां से सवाल शुरू हो रहे हैं कि करके देखते हैं कि जब कोई प्रकाश किरण एन apvrtnank वाले माध्यम में प्रवेश करती है तब अपवर्तन कोण का मान आधा रह जाता है, आपतन कोण का आधा रह जाता है। मतलब आर जो है वो आई का आधा है, यही कहना चाहते हैं। तो कह रहे हैं अपवर्तक कोण का मान ज्ञात करो। तो हम जानते हैं यहां से माध्यम का apvrtnank एन दे रखा है, तो यहां से लिखेंगे साइन आई बटा साइन are बराबर apvrtnank एन। ठीक है, तो साइन आई तो आई लिखा रहने देते हैं, डिवाइडेड बाई साइन are को क्या लिख देते हैं, तो साइन are को लिख देते हैं आई बटा दो बराबर में एन बन जाएगा। साइन टू ए का ऊपर फार्मूला खोल देते हैं तो टू साइन आई बटा दो इन टू कॉज आई बटा दो बन जाएगा, और यहां डिवाइडेड में लिखेंगे साइन आई बाई टू, तो ये बन जाएगा साइन आई बटा दो। ये कैंसिल हो गए दोनों, तो यहां से निकल के आएगा एन, तो यहां से हम लिख सकते हैं कॉज आई बटा दो बराबर एन बाई टू बनेगा। ठीक है, तो अगर हम इसे लिखें, पूछा क्या है, अपवर्तन कोण का मान बताना, आर की वैल्यू बतानी है, कोई बात नहीं यहां से बता लेंगे। आई बाई टू बराबर क्या निकल के आएगा, cos inverse n by two बनेगा। देखते हैं तो ये आएगा two cos inverse n by two निकल के आएगा, और अगर आर की वैल्यू निकालेंगे तो वो सिंपली आ जाएगी कॉज इनवर्स एन बटा दो। तो दोनों मान में से जो भी पूछा जाए वो आंसर लिख सकते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम लोग। यहाँ गोलीय अपवर्तक सतह से प्रकाश का अपवर्तन देखना चाहते हैं, तो इसका फार्मूला तो याद ही है, यहाँ पर अगर देखना चाहें तो देख भी सकते हैं कैसे निकाला जाता है। तो ये आई दिया गया है, ये गामा दिया गया है, ये अल्फा दिया गया है। तो इस ट्रायंगल के अंदर अगर देखें तो गामा जो जो आई यहाँ पर लिखा गया है वो क्या होगा, गामा प्लस अल्फा के बराबर होगा बहिष्कोण प्रमेय से। तो आई की वैल्यू इन जनरल लिखी जा सकती है गामा प्लस अल्फा के बराबर। ठीक है, दूसरा यहां से देख सकते हैं बीटा और आर की वैल्यू गामा के बराबर आएगी, तो बीटा और आर की वैल्यू गामा के बराबर आएगी। तो यहां से हम क्या कर सकते हैं, आर बराबर लिख सकते हैं गामा माइनस बीटा, ये वैल्यू लिख सकते हैं यहां से, और आई की वैल्यू हमारे पास ये मिल ही गई है। अब यहां पर इस वैल्यू को हम मान लेते हैं कि ये h है, ये h है, लंब जो खींचा गया है। टैन अल्फा निकाला जाए तो कितना निकाला जा सकता है, सबसे पहले हम लगा लेते हैं sine i by sine r सतह के लिए साइन आई बटा साइन are बराबर इधर का म्यू वन उधर का म्यू टू है, तो इसे हम लिख देते हैं mu two divided by mu one. ठीक है, आई की वैल्यू बहुत छोटी होगी तो आई की वैल्यू हम यहाँ से डायरेक्ट लिख सकते हैं गामा प्लस अल्फा, यहाँ से दिख रहा है गामा प्लस अल्फा, और डिवाइडेड बाई में क्या बन रहा है आर, तो बन जाएगा गामा माइनस बीटा बराबर mu two by mu one लिख सकते हैं। मल्टीप्लाई करा दें तो ये बन जाएगा देखो gamma into mu one plus alpha into mu one is equal to, ये क्या आ जाएगा gamma into mu two minus beta into mu two. ठीक, अब इसे सॉल्व करना चाहते हैं तो यहाँ गामा यहाँ गामा है, ये ऐसा लिखा ही गया है, इसको इधर भेज देते हैं। तो अगर इसको इधर भेज दिया जाए तो गामा कॉमन लेने के बाद यहाँ बच जाएगा mu two minus mu one, और इधर ये लिखा गया है alpha into mu one minus ये लिखा है बीटा इंटू म्यू टू। ये समीकरण हमारे पास बन गई। इस समीकरण में हमें अल्फा बीटा गामा की वैल्यू रखनी है, तो छोटे हैं ही तो टैन अल्फा से रिप्लेस कर देते हैं। तो अल्फा की वैल्यू क्या लिखी जाएगी, h divided by में माइनस you लिखी जाएगी, chinh paripati याद होगी। और इसे हम मल्टीप्लाई करा देंगे म्यू वन से, माइनस बीटा की वैल्यू लिखी जाए तो बीटा की value h divided by v लिखी जा सकती, तो h divided by we लिखी जाएगी, इन टू में यहाँ हो जाएगा म्यू टू बराबर गामा की वैल्यू क्या होगी तो h divided by are होगी, तो ये h divided by are लिखी जाएगी। यहाँ पर हम लिख देंगे mu two minus mu one. Cancel करवा देते हैं हर जगह से h को, तो ये वैल्यू मिल जाएगी हमारे पास म्यू वन डिवाइडेड बाई में क्या मिल जाएगा mu one divided by u, और ये माइनस का mu two divided by v बन जाएगा। पॉजिटिव है, ठीक है, सब पॉजिटिव है। Is equal to लिखा जाए तो क्या लिख सकते हैं, is equal to लिखेंगे तो ये लिखा जाएगा mu two minus mu one divided by में क्या है, तो डिवाइडेड बाई में यहाँ पर लिखा जाएगा आर, तो ये आर लिख दिया गया। ठीक, यहाँ पर ये जो बीटा था उधर जाएगा तो प्लस का होगा, ये ये वैल्यू प्लस की आएगी तो ये वैल्यू प्लस की बनेगी। तो इस फार्मूले को इन जनरल हम लिख सकते हैं mu two by v minus mu one by u is equal to mu two minus mu one divided by r लिखा जाता है। तो ये अपवर्तक सतह के लिए फार्मूला काम करता है, इन जनरल इसे डेराइव कर सकते हैं। ठीक है, डेराइव करने की कोई जरूरत नहीं, तो हम इसे डायरेक्ट यूज कर लेंगे। आगे बढ़ते हैं, दोनों में यही काम करेगा फार्मूला, अपवर्तक सतह चाहे अवतल हो चाहे उत्तल हो, दोनों में यही फार्मूला काम करेगा। लेंसों के बारे में बात करते हैं कि lens क्या होते हैं, तो हम जानते हैं कि lens दो वक्र सतह, सतह कैसी होनी चाहिए, पारदर्शी, पारदर्शी सतह होनी चाहिए। दो वक्राकार सतह हो सकती हैं, एक वक्राकार हो सकती है, एक समतल भी हो सकती है। तो पारदर्शी माध्यम जो बनता है उसे हम क्या कहते हैं, lens कहते हैं। तो दो वक्रीय या एक वक्रीय एक समतल सतह से घिरा पारदर्शी समांग माध्यम क्या कहलाता है, lens कहलाता है। हम लोग इन जनरल दो तरह के लेंसों के बारे में बात करते होते तो कई सारे तरह के हैं। पहला होता है, इसे हम कहते हैं उत्तल lens, उत्तल lens कहा जाता है इसे। उत्तल lens पहचानते कैसे, तो ये बीच में मोटा होता है, किनारों पर पतला होता है, ये ऐसा होता है। यहां पर मिड पॉइंट में सेंटर होता है, प्रकाशिक केंद्र होता है। यहां पर ये वैल्यू निकल के आती है एफ टू, ये टू एफ टू होता है, यहाँ पर एफ वन होता है, टू एफ वन होता है, ये वैल्यू निकल के आती है। और इसको अगर प्रदर्शित किया जाए तो परिपथ में कभी कभी इसे ऐसे भी लिखा जाता है, ऐसे बना भी दिया जाता है, तो भी ये उत्तल lens ही है। बात किया जाए आगे कि दूसरे वाले lens जो होते हैं वो कुछ ऐसा होता है, तो इसे कहते हैं हम अवतल lens, अवतल lens कहते हैं। इनसे मिलकर इनको अब मिलाया जाए और समतल सतह को मिलाया जाए तो कई तरह के lens बनते हैं, उनमें हम इंटरेस्टेड नहीं है। दो तरह के lens होते हैं जो पढ़ते हैं और जो काम आएंगे हमारे, ठीक है। इनमें और अगर बात किया जाए कि प्रकाशिक केंद्र क्या होता है, तो अगर ये कोई lens बना हुआ है, चाहे इस केस में हो चाहे इस केस में हो, अगर इस पर कोई प्रकाश किरण आपतित होती है सी पर, तो बिना विचलित हुए सीधे निकल जाती, तो कहते हैं कि जिस पॉइंट पर कट करती है उसी को हम प्रकाशिक केंद्र सी लिखते हैं, ठीक है। फोकस वोकस के बारे में जानते हैं, अनंत से आने वाली प्रकाश किरणें जहां पर मिले या मिलती हुई प्रतीत हो उसे हम क्या कहते हैं, फोकस कहते हैं, ठीक है। आगे यहाँ पर chinh paripati पढ़ लेते हैं लेंसों के लिए। लेंसों के लिए chinh paripati कैसे प्रयोग की जाती है, तो पॉइंट वाइज लिखते हैं। यहाँ पर जो प्रकाशिक केंद्र होता है, प्रकाशिक केंद्र वो किसका काम करता है, ये ओरिजिन का काम करता है, मूल बिंदु का काम करता है, मूल बिंदु का काम करता है। बी, आपतित किरण के चलने की दिशा, चलने की दिशा कैसी होती है, तो पॉजिटिव होती है, और इनकी विपरीत दिशा, विपरीत दिशा ये कैसी होती है, तो निगेटिव होती है। लंबवत या फिर ऐसे लिखते हैं प्रकाशिक अक्ष के लंबवत ऊपर की जो दिशा होती है उसे हम पॉजिटिव लिखते हैं और नीचे की तरफ की जो दिशा लिखी जाती है उसे हम निगेटिव से लिखते हैं। इसे समझते हैं एक फिगर में कि अगर ये कोई lens है हमारे पास, प्रकाश किरणें इधर से इधर की तरफ जा रही हैं तो इसे हम निगेटिव लिखेंगे, इधर की तरफ पॉजिटिव लिखेंगे। ठीक है, ऊपर की जो दूरियां होंगी उनको पॉजिटिव लिखा जाएगा, नीचे की दूरियों को निगेटिव लिखा जाएगा। सिंपल ये मतलब है इसका। टाइम वेस्ट नहीं करते, आगे बढ़ते हैं, lens मेकर फार्मूले के बारे में बात करते हैं। तो अभी हम लोगों ने फार्मूला पढ़ा mu two by V minus mu one by U is equal to, इसे लिखा जाता है mu two minus mu one divided by में आर। ठीक, तो ये तो वक्राकार सतह के लिए काम करता है फार्मूला, लेकिन अगर हम lens मेकर फार्मूले के बारे में बात करें तो वन बाई एफ बराबर यहीं से निकल के आता है वन म्यू माइनस वन, यहाँ लिखा जाता है one by R one minus one by R two. दोनों सतहों के लिए लगाया जाए, घटाया जाए तो ये फार्मूला निकल के आता है। इसे हम कहते हैं lens मेकर फार्मूला। ये क्या है? lens मेकर फार्मूला है, तो इसे कहते हैं lens maker sutra, lens maker sutra. अगर इस पर एक सवाल बनता है जिसके बारे में हम लोग बात करें, F किसी द्रव में जो फोकस दूरी होती है उसे क्या लिखा जाता है? उसे लिखा जाता है mu g minus one divided by, तो इसे लिखा जाता है A N L N G लिखते हैं तो ये हो जाएगा A N G upon A N L minus one into F वायु में फोकस दूरी। एक फार्मूला, ये बहुत इंपॉर्टेंट फार्मूला है, काम करता है, याद रख लें तो बहुत अच्छी बात है कि द्रव में जो फोकस दूरी होती है किसी lens की, अगर डुबो दिया जाए द्रव के अंदर तो वो होता है उस द्रव जो भी पदार्थ होगा lens का उसका apvrtnank माइनस वन, यहाँ पर उस पदार्थ का apvrtnank माइनस वन, उस द्रव का apvrtnank फिर यहाँ माइनस वन लिखा जाता है। ये फार्मूला कई बार पेपर में डायरेक्ट पूछा जाता है, इस पर सवाल तो याद रख सकते हैं। अलग अलग नहीं, इसी फार्मूले को दो बार लगाया गया, डिवाइड कर दिया गया। आगे बात करते हैं अभिसारी और apsari प्रकृति के बारे में। तो हम लोग जानते हैं कि अगर हम उत्तल lens लेते हैं, उत्तल lens, तो उत्तल lens में अगर प्रकाश किरणें आ रही होती हैं, समांतर प्रकाश किरणें आती हैं, तो हम जानते हैं ये क्या करता है, किरणों को समेट कर एक निश्चित बिंदु पर गिराता है। ये ऐसा होता है और जिस बिंदु पर गिराता है उसी को हम फोकस कहते हैं। तो इसने क्या किया, किरणों को कन्वर्ज कर दिया, तो ये अप अभिसारी है, अभिसारी अभिसारी lens होता है। दूस, दूसरा जो होता है वो apsari lens होता है। कैसे? अगर प्रकाश किरणें समांतर आ रही हैं तो इसका काम होता है किरणों को फैला देना, तो किरणों को फैलाएगा तो ऐसे जाएंगी किरणें, ऐसा होगा, किरणें फैल जाएंगी। इनको पीछे कहीं बढ़ाया जाता है तो मीट करती हुई अपीयर होती हैं हमें, ये ऐसा होता है। तो किसी पर्टिकुलर पॉइंट पर मीट करती हुई अपीयर होती, मिलती हुई हमें प्रतीत होती हैं। तो ये अभिसारी अभिसारी ये हो गया, ये अपसारी होता है। इनको अगर लिख समझा जाए कि कैसे ये गुण आता है इनके अंदर, तो प्रिज्म से समझ सकते हैं कि अगर ये कोई प्रिज्म है, छोटा सा आइडिया तो होगा इसका कि अगर प्रिज्म यहाँ से प्रकाश किरण जाती तो ऐसा होता है, तो अभिलंब की तरफ झुक जाती है। तो यही यहाँ बात की जाती है कि ये छोटे छोटे प्रिज्म से मिलकर के बना होता है और प्रिज्म का ये ऐसा सतह होती है ऐसा। यहाँ पर क्या होती, इनकी सतह उल्टा होती है, तो ये कुछ इस तरह के होते हैं, ये ऐसा बनता है। और यहाँ पर जो बनाया जाता है वो कुछ ऐसा बनाया जाता है, ये इस तरह का। कहते हैं कि जो ये lens होते हैं वो छोटे छोटे प्रिज्म से मिलकर बने होते हैं। जैसे प्रिज्म विचलन दिखाते हैं वैसे इनके में विचलन के कारण इनमें अभिसारी और अपसारी प्रकृति आती है। ठीक है, वैसा बहुत ज़्यादा डिटेल में याद नहीं रख सकते, समझाया जा सकता है। आगे ptle lens ke liye sutra कैसे लिखा जाता है, तो जो हम लोग फार्मूला यूज़ करते हैं lens का, वो ptle lens के लिए ही यूज़ किया जाता है। कि अगर यहाँ पर कोई lens है, ये एक वस्तु है यहाँ O, जिसकी ये दूरी दे रखी है u, जिसको हम कहते हैं ये निर्देशांक है इसका, वस्तु का निर्देशांक x निर्देशांक है। यहाँ से प्रकाश किरण निकलती है कोई, ठीक है, थोड़ा विचलित होती है यहाँ से, इसका प्रतिबिंब यहाँ कहीं पर बनता है जिसको हम कहते हैं I dash, और फाइनली जब ये वाली अपवर्तन कराती है तो यहाँ पर प्रतिबिंब बनता है जिसे हम आई कहते हैं। तो ये दूरी क्या लिखी जाती है, तो ये v लिखी जाती है, या इसका जो x निर्देशांक है ये v है। ठीक है, अगर दो बार ये फार्मूला लगाया जाए तो फार्मूला था mu two by v minus mu one by u divide is equal to क्या लिखा जाता है, तो इसे लिखते हैं mu two minus mu one divided by में आर। ये फार्मूला अगर दोनों सतह के लिए लगाया जाए तो फार्मूला निकल के आता है वन बाई एफ बराबर one by v minus one by u. यहाँ से v का मान अगर निकालें तो क्या निकल के आएगा, one by f minus one by u, ये प्लस का बन जाएगा बराबर वन बाई we बनेगा। तो v बराबर क्या लिखा जा सकता है, एफ यू डिवाइडेड बाई में एफ प्लस you. ये होती है वस्तु की वस्तु की दूरी और फोकस दूरी के रूप में प्रतिबिंब की स्थिति कहाँ होगी वो निकाला जा सकता है इसकी सहायता से। तो ये फार्मूला काम करता है, याद रखेंगे। आगे बढ़ते हैं, आवर्धन समझ लेते हैं क्या होता है। तो हम लोग जानते हैं m बराबर आवर्धन जो लिखा जाता है उसे लिखते हैं H I by H O. प्रतिबिंब की लंबाई तथा वस्तु की लंबाई का अनुपात rekhiy averdhan कहलाता है। इसको थोड़ा और आगे बढ़ाएं तो हम v by you से भी डिनोट कर लेते हैं।
तो ये rekhiy averdhan होता है। ठीक है, rekhiy averdhan का मतलब क्या होता है, m बराबर माइनस का दो मान लेते लिखा है, तो ये माइनस चिन्ह हमें बताता है प्रतिबिंब उल्टा है, प्रतिबिंब उल्टा है ये बताता है। प्रतिबिंब कैसा है, उल्टा प्रतिबिंब है। और ये दो जो है वो एक से बड़ा मान है, एक से बड़ा मान है जो प्रतिबिंब कैसा होगा, बड़ा बनेगा। और उल्टा प्रतिबिंब कैसा होता है, तो ये वास्तविक होता है। इस तरह से हम ऑब्जर्व करके चीज़ों के आंसर लिख सकते हैं। इन दोनों को मिला करके कुछ फार्मूले बनाए जाते हैं, वो भी काम आते हैं, उनको बनाना चाहे तो बना सकते हैं। आगे हम लोग बढ़ते हैं। संपर्क में रखे दो पतले लेंसों के संयोजन की फोकस दूरी कैसे लिखी जाती। तो यहाँ पर ये एक ऐसा lens दिया गया है पतला सा, और एक दूसरा ये पतला सा lens दिया गया है। इसकी फोकस दूरी एफ वन लिखी गई, इसकी फोकस दूरी एफ वन लिखी गई है। तो संयोजन की फोकस दूरी, संयोजन की फोकस दूरी, संयोजन की फोकस दूरी तो वो लिखी जाती है वन बाई एफ, ये बराबर होती किसके, कैपिटल एफ के। वन बाई कैपिटल एफ बराबर होता है one by F one plus one by F two. इस तरह से हम लिखते हैं, ये फार्मूला काम करता है। यहाँ पर F one by F two चिन्ह सहित रखे जाते हैं, चिन्ह सहित रखे जाते हैं। क्या मतलब है कि एफ वन या फिर ऐसे लिख देते हैं एफ उत्तल का है तो हम इसे धनात्मक चिन्ह के साथ लिखेंगे, एफ अगर अवतल lens का है तो इसे हम क्या करेंगे, ऋणात्मक चिन्ह लगा करके लिखेंगे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ये फार्मूला हो गया। क्षमता भी लिख सकते हैं, इनके व्युत्क्रम के अनुपात में होती है। बटे दो apvrtnank वाले कांच के उत्तल lens के दोनों वो प्रकृता हाँ वक्रता त्रिज्याएं दे रखी दस सेंटीमीटर, दोनों तरफ चार बटे तीन apvrtnank का माध्यम भरा गया है और बाईं तरफ बीस सेंटीमीटर पर वस्तु रखी गई, प्रतिबिंब की स्थिति बताओ। तो सबसे पहले हम यहाँ फार्मूला लगाएंगे, एफ द्रव में जो फोकस दूरी होती है वो फार्मूला क्या काम करता है, तो वो काम करता है द्रव का अपवर्तन, जो पदार्थ है उसका apvrtnank तीन बटे दो माइनस एक, यहाँ लिखेंगे तीन बटे दो डिवाइडेड बाई चार बटे तीन माइनस एक गुणे वायु में फोकस दूरी। तो वायु में फोकस दूरी निकालेंगे तो कितनी निकल के आएगी, तो फार्मूला लगा देते हैं वन बाई एफ बराबर mu minus one into one by R one minus one by R two, ऐसा लगा सकते हैं। तो ये हो जाएगा तीन बटे दो माइनस का एक, यहाँ पर बन जाएगा वन अपान टेन माइनस वहाँ यहाँ पर लिखा जाएगा। तो देखो अगर उत्तल lens है तो वो उत्तल lens में यहाँ क्या लिखा जा सकता है, अगर ये उत्तल lens है तो इसकी ये वाली जो है सतह, इसका गोला इधर पूरा होगा तो ये धनात्मक लिखी जाएगी पहली, लेकिन जो ये वाली सतह है इसका गोला इधर कहीं पूरा होगा तो ये ऋणात्मक लिखी जाएगी। तो हमारे पास पहली आ गई प्लस दस, ये बन जाएगी माइनस दस। तो इसे क्या लिख सकते हैं, तीन बटे दो माइनस एक, एक बटे दो बन जाएगा। यहाँ पर लिखेंगे माइनस माइनस प्लस दो बटे दस बन जाएगा, तो ये वैल्यू बनेगी एक बटे दस। तो हमारे पास जो वायु में फोकस दूरी है वो निकल के आ गई दस सेंटीमीटर, तो वो यहाँ रख देते हैं दस सेंटीमीटर। अब ऊपर बन जाएगा देखो एक बटे दो, यहाँ पर तीन तिया नौ बन जाएगा, तो इसे लिख सकते हैं हम नौ डिवाइडेड बाई में आठ माइनस का एक लिख सकते हैं, और यहाँ क्या लिखा जाएगा, दस लिखा जाएगा। तो ये वैल्यू क्या निकल के आएगी, एक बटे दो गुणे ये बन जाएगा आठ बटे नौ माइनस आठ बनेगा एक, गुणे में बन जाएगा दस, चार बनेगा, तो यहाँ से निकलेंगे तो चालीस सेंटीमीटर ये वैल्यू निकल के आएगी हमारे पास। देखो दो चौको आठ, चार दहम चालीस, ठीक है। तो अगर ये चालीस सेंटीमीटर फोकस दूरी है इसकी और बीस पर वस्तु रखी गई, तो इन्होंने कहा प्रतिबिंब की स्थिति बताओ, तो बता लेते हैं प्रतिबिंब की स्थिति क्या होगी। तो one by F is equal to one by V minus one by U लगा लेते हैं फाइनल। तो हमारे पास जो फार्मूला होता है वो कैसे काम करता है, one by F is equal to one by V by U, ऐसा काम करता है, प्लस तो होता है दर्पण में। तो अगर ये फार्मूला हम लोग यूज़ करें तो क्या होगा, वन बाई एफ फोकस दूरी दे रखी चालीस, वन बाई we we नहीं पता है, माइनस वन बाई ये माइनस का बीस है, इधर ले आते हैं तो एक बटे चालीस बन जाएगा, और माइनस माइनस प्लस तो इधर आएगा माइनस एक बटे बीस बनेगा, तो वन बाई we बन जाएगा, मिलेगा वन बाई we मिल जाएगा, बराबर में मिलेगा चालीस, यहाँ एल सी एम लिख देंगे, यहाँ वन माइनस टू लिखा जाएगा तो माइनस वन बाई फोर्टी मिलेगा। इसका मतलब यहाँ वस्तु की जो वैल्यू निकल के, वो प्रतिबिंब की जो दूरी निकल के आएगी वो माइनस का चालीस सेंटीमीटर निकल के आएगी। तो इस तरह से हम सवालों का जवाब लिख सकते हैं। तो ये था हमारा छोटा सा सवाल कि कैसे लगाया जा सकता है। सबसे पहले हम द्रव में फोकस दूरी निकाल लेंगे। द्रव में फोकस दूरी निकालने के बाद में हम फार्मूला यूज करेंगे कि one by F is equal to one by V minus one by U और इसे सॉल्व कर देंगे, फाइनली हमारा आंसर मिल जाएगा। आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल हम लोगों को दे रखा है, तीन सेंटीमीटर त्रिज्या तथा एक दशमलव पांच apvertnank के कांच के गोले में वायु का बुलबुला केंद्र से एक सेंटीमीटर की दूरी पर है। व्यास की दिशा में देखने पर बुलबुले की प्रतिबिंब की स्थिति ज्ञात कीजिए, जबकि बुलबुला कांच के निकटतम पृष्ठ से देखा जाता है। मतलब कोई एक निकटतम पृष्ठ है जिसके अनुदिश हम उसे देख रहे हैं। जैसे यहां कहीं पर हम बना लेते हैं इसे, ये है हमारे पास कांच का गोला, इसमें कोई बुलबुला है, उसे व्यास के अनुदिश देखा जा रहा है। मतलब अगर हम लोग यहां कहीं से इसे देखें, ये व्यास हो गया, व्यास के अनुदिश देख रहे हैं, तो व्यास के अनुदिश देख रहे हैं मतलब यहाँ हमारी कोई आंख है, ऑब्जर्वर यहाँ कोई प्रेक्षक है जो इसे देख रहा है। तो कह रहे हैं कहाँ पर होगा, इसके बारे में बात करना है हमें। तो यहाँ इसका केंद्र है सी, यहाँ कहीं पर एक सेंटीमीटर की दूरी है इनके बीच की, यहाँ पर वस्तु है, ऑब्जेक्ट है ओ। अब अगर यहाँ से प्रकाश किरणें निकलें तो मान लेते हैं कि पहली प्रकाश किरण तो ये खुद चली गई, ठीक है, ये पहली प्रकाश किरण तो खुद चली गई बिना विचलित हुए। दूसरी की प्रकाश की किरण अगर यहाँ से चलना शुरू करेगी तो ये प्रकाश किरण मान लेते हैं यहाँ कहीं पर जाकर के गिरती है। अब अगर हम यहाँ पर अभिलंब खींचें तो अभिलंब कैसा होगा, तो ये तो प्रकाश किरण यहाँ से गई है, अभिलंब खींचना चाहते तो अभिलंब हम यहाँ खींचेंगे, सी से अभिलंब खींचा जाएगा, ये ओ था तो ये है अभिलंब, अभिलंब से दूर हटेगी तो अभिलंब से जब दूर हटेगी तो हम देखेंगे ये वैल्यू निकल के आएगी हमारे पास, तो ये वैल्यू आएगी, यहाँ पर इमेज फॉर्मेशन होगा। यही कह रहे हैं इमेज की स्थिति बतानी है निकटतम व्यास के, मतलब निकटतम जो पृष्ठ है व्यास की उसके अनुदिश हमें स्थिति बतानी है। तो सबसे पहले ये देखते हैं कि प्रकाश की किरणें जा कहाँ से कहाँ तक रही हैं। तो इसका म्यू हमें दे रखा है कितना है, एक दशमलव पाँच, मतलब तीन बटा दो दे रखा है, ठीक। तो अब ये प्रकाश किरणें जा रही हैं सघन से विरल, हम देख देख कहाँ से रहे हैं, विरल से देख रहे हैं। तो फार्मूला हमारे पास जो होता है अपवर्तक सतह के पृष्ठ के लिए वो होता है म्यू डिवाइडेड बाई we, लेकिन यहाँ पर म्यू जो लिखा जाता था उसे हम mu two by mu one लिखते थे, यहाँ पर mu one by mu two होगा, मतलब इसे one by mu divided by V minus one by U लिख सकते हैं, बराबर में यहाँ one by mu minus one divided by R लिख सकते हैं। सबके मैग्नीट्यूड वैल्यू रख लेते हैं। वन बाई म्यू का मतलब हो जाएगा दो बटे तीन, तो ये वैल्यू बनेगी, माइनस वन बाई यहाँ टू बनेगा, क्यों? क्योंकि एक सेंटीमीटर त्रिज्या है, तीन सेंटीमीटर त्रिज्या है, एक पर ये रखा गया तो बाकी की बची दूरी क्या हो जाएगी दो। यहाँ पर बनेगा दो बटे तीन माइनस एक बटे यहाँ पर तीन लिखा जा सकता है। अब अगर इसे सॉल्व कर देते हैं तो दो बटे तीन वी बनेगा, बराबर में इधर देखें तो ये वैल्यू आएगी माइनस का एक बटे तीन, तो माइनस का एक बटे नौ बनेगा और माइनस माइनस प्लस एक बटे दो बनेगा, ठीक है। इसे सॉल्व कर देते हैं फर्दर तो क्या निकल के आएगा, नौ दूनी अट्ठारह ले लेते हैं एल सी एम, दो नौ अट्ठारह तो नौ प्लस का बनेगा और माइनस का दो बनेगा, तो ऊपर क्या निकल के आएगा सात बटे अट्ठारह, ये वैल्यू बनेगी। अब इसे सॉल्व करना चाहते हैं तो देखो v की वैल्यू यहाँ से क्या निकल रही है, तो v आ रहा है अट्ठारह बटे सात इंटू में दो बटे तीन, तीन छः अट्ठारह होता है, छः दूनी बारह बटे सात बनेगा, सात एक कम सात बनेगा, सात पाँच बारह होता है, पाँच बचेगा पचास, सात सात उनचास बन जाएगा। ये वैल्यू लगभग में इतनी बन रही, वन पॉइंट सेवन सेंटीमीटर के अप्रॉक्स ये वैल्यू बनेगी। तो ये यहाँ से जो दूरी होगी वो कितनी लिखी जाएगी, तो वो वन पॉइंट हम सेवन के अप्रॉक्स वैल्यू लिख सकते हैं। इतना आंसर हमारे पास निकल के आएगा। उम्मीद है सवाल समझ में आया होगा।
आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल दे रखा है एक उत्तल lens जिसका apvrtnank दिया है, फोकस दूरी दे रखी है। कह रहे हैं जल में डुबो दिया जाए तो इसकी फोकस दूरी क्या हो जाएगी। डायरेक्ट सवाल का हम फार्मूला जानते हैं। फार्मूला क्या है, द्रव में फोकस दूरी बराबर यहां लिखते हैं mu g minus one upon mu g divided by mu L minus one into F वायु में फोकस दूरी। ये फार्मूला होता है। मान रख देते हैं तो तीन बटे दो दे रखा है माइनस वन, यहाँ पर तीन बटे दो होगा, चार बटे तीन होगा, माइनस वन लिखेंगे इंटू में वायु में फोकस दूरी दे रखी है दस सेंटीमीटर, तो उत्तल है तो प्लस का दस ही लिखेंगे हम। ये बन जाएगा देखो एक बटे दो गुणे बन जाएगा दस, यहाँ पर बनेगा नौ बटे आठ, तो ये बन जाएगा नौ बटे आठ माइनस का एक। इसे सॉल्व कर दें तो ये बन जाएगा ऊपर देखो पाँच, आठ पलट के ऊपर जाएगा, नौ माइनस आठ बनेगा एक, तो ये बन जाएगा आठ पंचे चालीस सेंटीमीटर। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा चालीस सेंटीमीटर। आगे बढ़ते हैं। आगे क्वेश्चन दे रखा है एक वस्तु का प्रतिबिंब वस्तु चालीस सेंटीमीटर की दूरी पर बनता है। जब एक lens को इसके ठीक बीच में रखा जाता है तो इस तब lens की क्षमता ज्ञात कीजिए। तो यहां पर u का मान ऐसे लिख देते हैं, lens ये शायद कैसा lens है ये पता है नहीं, बस इतना है। U की वैल्यू के बारे में अगर बात करें तो u बराबर हमें दे रखा है माइनस का बीस। क्यों? क्योंकि अगर यहाँ कहीं पर lens रखा गया होगा, ये कोई भी lens हो सकता है, तो lens के इधर तरफ वस्तु होगी और दूसरी तरफ क्या बनेगा, प्रतिबिंब बनेगा। ठीक है, तो u बराबर माइनस बीस हो गया, v बराबर हो गया प्लस का बीस, और हमें f पता नहीं, तो यहां से फार्मूला लगा देते हैं वन अपान f बराबर वन अपान v, तो वन अपान f बराबर one upon v minus one upon u, lens है तो ये बन जाएगा वन अपान we, we का मान बीस है, माइनस वन अपान माइनस बीस, तो बन जाएगा दो बटे बीस, तो ये वैल्यू बन जाएगी एक बटे दस। और हम जानते हैं वन अपान एफ किसके बराबर होता है, तो पी के बराबर लिखा जाता है। ठीक है, तो ये हमारे पास निकल के आ जाएगी क्षमता दस डायोप्टर। प्लस निकल के आया है, इसका मतलब ये कैसा होगा, तो ये होगा उत्तल lens. आगे उत्तल lens और अवतल lens की फोकस दूरियां दे रखी, संयोजन का सूत्र लगेगा यहाँ पर, एक दस है एक ये ऐसा दिया गया है, तो अगर हम यहाँ से एफ वन लिखें तो ये उत्तल की है तो प्लस दस लिखेंगे, और इसे अगर हम एफ टू लिखते हैं अवतल की है तो हम माइनस पचास सेंटीमीटर लिखेंगे। तो अगर इनका हम युग्म बनाएं और इनकी पहले फोकस दूरी निकालें तो संयोजन की फोकस दूरी का फार्मूला लगाए one by F one plus one by F two, तो वन बाई एफ वन है दस प्लस का दस, और यहाँ पर प्लस वन बाई माइनस का पचास बनेगा, तो ये वैल्यू निकल के आएगी पचास हो गया इसका एल सी एम, दस पचे पचास माइनस पचास एक कम पचास, चार बटे पचास बनेगा, दो बटे पच्चीस आएगा।
तो हमारे पास संयोजन की जो फोकस दूरी निकल के आई वो पच्चीस बटे दो सेंटीमीटर निकल के आएगी, तो प्लस का पच्चीस बटे दो हुआ। अब कह रहे हैं इस संयोजन से सामने पच्चीस सेंटीमीटर पर वस्तु रखी गई, तो फार्मूला लगा लेते हैं वन बाई एफ बराबर one by V minus one by U. तो संयोजन की फोकस दूरी यहाँ रखी जाएगी, तो वो दे रखी है पच्चीस बटे दो, तो इसको लिख सकते हैं हम दो बटे पच्चीस। वन बाई we, we की वैल्यू के बारे में बात करें तो वी हमारे पास नहीं दिया गया है, minus one by U, U कितना दे रखा है तो यू है पच्चीस, तो यहाँ पर हम रख देते हैं माइनस का पच्चीस। अब इसे सॉल्व कर देते हैं तो क्या वैल्यू आएगी, ये वैल्यू हमारे पास यहाँ से आ रही है दो बटा पच्चीस, और यहाँ माइनस माइनस प्लस बनेगा, लेफ्ट साइड में आएगा फिर से माइनस बनेगा, ऐसा बनेगा, ये बनेगा वन बाई we, तो v की वैल्यू कितनी बनेगी, ये पच्चीस सेंटीमीटर निकल के आएगी हमारे पास, आंसर हो जाएगा इसका। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। आगे हम लोग प्रिज्म के बारे में अब बात करते हैं। तो प्रिज्म क्या होता है, तो हम जानते हैं कि दो आयताकार या ये वर्गाकार भी हो सकती हैं, वर्गाकार समतल सतहों या कह सकते हैं वर्गाकार समतल सतह, समतल सतह जो किसी कोण पर झुकी हुई हो, कोण पर झुकी हो, तो जो पारदर्शी माध्यम बनता है, पारदर्शी माध्यम जो बनता है इसे हम क्या कहते हैं, तो इस पारदर्शी माध्यम को ही कहा जाता है प्रिज्म, प्रिज्म कहा जाता है। तो परिभाषा यहां से क्लियर हो गई। बनाया कैसे जाता है देख लेते हैं एक बार फटाफट। तो एक सतह ऐसी बन गई हमारे पास, ठीक है, दूसरी सतह ऐसी बन गई हमारे पास, ये ऐसा बन गया, और इनको हम बनाएं तो ऐसा बना सकते हैं। यहाँ पर ये हो गई अपवर्तक सतह, एक दूसरी अपवर्तक सतह हो गई। यहाँ जिस कोण से झुकी हुई होती हैं उस कोण को हम प्रिज्म कोण ए नाम दे देते हैं। ये अपवर्तक सतह है, अपवर्तक सतह, ये वाले भी अपवर्तक सतह, अपवर्तक सतह, ठीक है, इसको हम प्रिज्म कह दिया गया। तो प्रिज्म क्या होता है, दो समतल सतहों को अगर किसी कोण पर झुकाया जाए, कोण पर रखा जाता है, तो प्राप्त समांग पारदर्शी माध्यम प्रिज्म कहलाता है। प्रिज्म से पदार्थ प्रकाश का अपवर्तन कराया कैसे जाता है, तो इसके बारे में बात करते हैं। यहां पर एक फिगर हम लोगों ने कंसीडर किया है, इस फिगर में एक एक करके चीजों को समझते हैं। जैसे सबसे पहली चीज कि ये प्रिज्म लिया गया है, यहां पर जो ये सेक्शन होता है, यहां ये जो सेक्शन लिखा जाता है, इस सेक्शन को हम कहते हैं मुख्य परिच्छेद। ये जो मुख्य परिच्छेद है, और इसी को सामने रख करके हम प्रिज्म पढ़ते हैं, तो वही भी बनाया गया है यहाँ सामने। तो ये आपतित किरण है हमारे पास, ये क्या है, आपतित किरण है, ठीक है। और जो इसके अंदर चलती है उसे हम अपवर्तित किरण कहते हैं, और जो बाहर निकलती है उसे हम क्या कहते हैं, निर्गत किरण कहते हैं, निर्गत किरण कहते हैं, ठीक है। इसमें यहाँ पर जो ये कोण बनता है इसे हम आपतन कोण कहते हैं, यहाँ पर ये निर्गत कोण होता है, ई से दिखाया जाता है। इस वैल्यू को कहते हैं, देखो ये लाइन सीधे जा रही थी प्रकाश की किरणें, विचलन हुआ तो यहाँ पर पहली बार विचलन हुआ तो कहते हैं आपतन कोण में ये विचलन हुआ है। और इस वाले के बारे में बात करें जो दूसरी वाली यहाँ लाइन बनी हुई है, तो इस लाइन को हम कहते हैं कि ये आर वन आपतन कोण है, मतलब अपवर्तन कोण है। यहाँ पर इसमें विचलन फिर से हुआ तो इसे हम डेल टू नाम दे देते हैं, इस वैल्यू को are to लिख देते हैं। ये डाटा समझ में आया। अब कुल विचलन देखा जाए तो ये है आपतित किरण की दिशा, ये है निर्गत किरण की दिशा, तो इनके बीच में ये कोण बन रहा है, इस कोण को लिखा जाता है नेट विचलन, कुल विचलन होता है। इनके फार्मूले कैसे बनते हैं तो यहां से देख सकते हैं। जो विचलन लिखा जाता है, विचलन जिसको हम डेल लिखते हैं, ये लिखा जाता है आई प्लस ई माइनस का ए होता है फार्मूला हमारे पास। और ए का जो फार्मूला निकल के आता है उसे हम R one plus R two लिखते हैं। और यहाँ पर और कौन सी बात कर सकते हैं, हाँ एक और बात की जा सकती है, पतले प्रिज्म, पतले प्रिज्म जिसका ए छोटा हो, प्रिज्म कोण बहुत छोटा हो, तो उसके लिए जो विचलन लिखा जाता है वो लिखा जाता है A into mu minus one. Mu क्या है, तो म्यू है पदार्थ का apvrtnank जिससे मिलकर के प्रिज्म बना है। तो अगर ये म्यू है तो म्यू लिखा जाता है डेल बराबर A into mu minus one से लिखते हैं। यहां पर अल्पतम विचलन की कंडीशन अगर लगाई जाए, अल्पतम विचलन में, अल्पतम विचलन में क्या होता है, आई को हम ई के बराबर लिखते हैं, आर वन बराबर हो जाता है are to के, और यहाँ जो डेल होता है उसे हम डेल मिनिमम के बराबर लिखते हैं। इसको लिखा जाता है इन जनरल डेल एम से, ठीक है, एम मतलब मिनिमम है यहाँ। तो यहाँ फार्मूला निकल के आता है प्रिज्म के पदार्थ के apvrtnank का, वो निकल के आता है sine del M plus A divided by में दो, और यहाँ क्या लिखा जाता है, तो यहाँ लिखा जाता है साइन ए बटा दो। इसे हम कहते हैं प्रिज्म के पदार्थ के apvrtnank का सूत्र, या सिंपल कहा जाता है प्रिज्म का सूत्र या प्रिज्म सूत्र कहते हैं इसे। क्वेश्चन लगाएंगे तो याद रखेंगे इसे। आगे बढ़ते हैं, हम लोग देखते हैं कि प्रकाश का Vern vikshepan क्या होता है। तो प्रकाश का Vern vikshepan ऐसे होता है, सोलह सौ पैंसठ में आइजैक न्यूटन आइजैक न्यूटन ने बताया था कि जो नेचुरल लाइट होती है, प्राकृतिक प्रकाश जो होता है, प्राकृतिक प्रकाश वो सात रंगों से मिलकर बना होता है, सात रंगों से मिलकर बना होता है बना होता है। इससे पहले ऋग्वेद में भी इसके बारे में बात की गई कि जो नेचुरल लाइट होती है, प्राकृतिक प्रकाश होता है, वो सात रंगों से मिलकर के बना होता है। और जब ये सातों कलर, या कह सकते हैं जब कोई ये प्रिज्म है, ये प्रिज्म है, ये सफेद लाइट जब श्वेत प्रकाश यहां पर आकर के गिरता है, ये है श्वेत प्रकाश, तो श्वेत प्रकाश जब आकर के गिरता है किसी प्रिज्म के ऊपर तो ये अपने सात अलग अलग रंगों में विभक्त हो जाता है। ये कलर क्या क्या होते हैं तो एक एक करके देख लेते हैं। सबसे पहले लाल, ठीक है, याद रखने का तरीका क्या होता है तो यहां से देख सकते हैं, ये विबग्योर से याद रखा जाता है, ठीक है, विबग्योर होता है ये। तो लाल हो गया, ये ऑरेंज मान लेते हैं, ऐसा है ऑरेंज, ये ऑरेंज है। फिर उसके बाद में क्या बनेगा, ग्रीन बनेगा, ग्रीन, ये ग्रीन चल जाएगा, ये ग्रीन बना देते हैं, ये ग्रीन बन गया। उसके बाद में अगला कौन सा होगा, अगला हो जाएगा हमारे पास ब्लू, तो ये हो गया ब्लू, ये ब्लू बन जाएगा। फिर उसके बाद में हमारे पास क्या मिलेगा, इंडिगो। इंडिगो में ये चला देते हैं ऐसा, ये मान लेते हैं इंडिगो मिल गया। फिर उसके बाद में अगला हो जाएगा वायलेट। वायलेट में अब कौन सा यूज़ करेंगे हम लोग, तो ये यूज़ कर लेते हैं, हल्का हरा हरा सा कुछ है, ये ऐसा हो गया, ठीक है। तो जब कोई श्वेत प्रकाश की किरण किसी प्रिज्म से होकर के पास होती है तो अपने ये सात अलग अलग कलर में विभक्त हो जाती है। तो जब ये सात अलग अलग कलर होते हैं, सात अलग अलग रंगों में विभक्त हो जाती है, और ये विभक्त होने की क्रिया को ही हम Vern vikshepan कहते हैं, Vern vikshepan कहा जाता है, ठीक है, ध्यान रखेंगे इस बात को। तो जब कोई प्रकाश किरण किसी जब कोई श्वेत प्रकाश किरण किसी प्रिज्म से होकर के पास होती तो अपने सात अलग अलग रंगों में विभक्त हो जाती। प्रकाश की इस परिघटना को Vern vikshepan कहा जाता है। सबसे पहले सर आइजैक न्यूटन ने इसके बारे में बात की थी, ठीक है। कारण हम लोग जानते हैं, कारण क्या होता है कि डेल की जो वैल्यू होती है, हम लोगों ने अभी पढ़ा, A into mu minus one होती है अगर छोटा सा प्रिज्म कोण रखा जाए। और जो कॉचीज थ्योरम है वो बताती है म्यू बराबर, तो इसे लिखा जाता है A plus B divided by यहां पर लैम्डा स्क्वायर लिखा जाता है, ठीक है। आगे सी बाय लैम्डा की पावर फोर भी लिखते हैं, उतना नहीं डिटेल में जा रहे। इससे देख सकते हैं कि जैसे लैम्डा अलग अलग कलर के लिए बात करते हैं तो हर एक रंग जो अलग अलग स्प्लिट हो रहा है उसका कारण देखो, हर एक के लिए लैम्डा अलग, उसका apvrtnank अलग, उसका apvrtnank अलग होगा तो उसमें विचलन अलग अलग आएगा और अलग अलग विचलन होगा तो वो हमें अलग अलग दिखाई देगा। ये होता है Vern vikshepan का कारण। आगे बात करते हैं कोणीय विचलन क्या होता है। तो अभी हम लोगों ने बात किया कि अगर ये कोई प्रिज्म है, प्रिज्म पर कोई प्रकाश किरण के आकर के आपतित होती है श्वेत प्रकाश किरण, तो ये अपने साथ अलग अलग रंगों में विभक्त हो जाती है। ये सात अलग अलग रंगों में विभक्त हो जाती है। यहाँ पर जो स्क्रीन होती है उस पर हम इनको देख सकते हैं, ये अलग अलग, ये होता है violet, indigo, blue, green, yellow, orange और रेड लिखे जाते हैं। ठीक है, इसमें जो कोणीय विचलन होता है उसको सबसे पहले देखें तो ये है इसका वास्तविक पथ, ये वास्तविक पथ पथ है इसका। और इस वास्तविक पथ से विचलन देखना चाहें तो ये किसका विचलन है, तो ये डेल आर का विचलन है। और यहाँ पर ये किसका विचलन है, तो ये विचलन है डेल we का, बैंगनी रंग का विचलन है। तो यही कहते हैं कोणीय विचलन क्या होता है। तो कोणीय विचलन को हम थीटा से डिनोट करते हैं। ये होता है del V minus del R. याद रखना चाहें कैसे याद रख सकते हैं, डेल we को क्या लिखा जा सकता है, A into mu V minus one minus यहाँ A into mu R minus one. तो ये फार्मूला हमारे पास निकल के आएगा A into mu V minus mu R. ये फार्मूला हमारे पास काम करेगा कोणीय विचलन का सूत्र है ये। अगर बात किया जाए माध्य विचलन क्या होता है, तो माध्य विचलन को अगर हम लोग डेल सेट दिखाते हैं, ये क्या है माध्य विचलन, माध्य विचलन, तो माध्य विचलन बराबर लिखा जाता है del V plus del R divided by two. ठीक, आगे विक्षेपण क्षमता के बारे में बात करें तो विक्षेपण क्षमता को ओमेगा से लिखा जाता है। ये क्या है, विक्षेपण क्षमता है। तो विक्षेपण क्षमता को अगर हम ओमेगा से लिखते हैं तो ओमेगा बराबर यहां से क्या निकल के आएगा, तो ये निकल के आता है थीटा डिवाइडेड बाई, यहां पर लिखा जाता है माध्य विचलन। थीटा की वैल्यू हमारे पास ये पता चलती है, ये लिखा जाता है mu V minus mu R divided by में डेल की वैल्यू क्या लिखी जाएगी, तो डेल की वैल्यू हम लिख सकते हैं in general mu A into mu minus one, ऐसा लिख सकते हैं। तो म्यू यहाँ पर क्या होगा, तो म्यू की वैल्यू हो जाएगी यहाँ पर म्यू बराबर mu V plus mu R divided by two, ऐसा लिखा जाता है। तो ये हो गई वर्ण विक्षेपो, इसकी विक्षेपण क्षमता, वर्ण विक्षेपण क्षमता हो गई। ये माध्य विचलन हो गया, मतलब माध्य यहाँ पर जो इन दोनों का माध्य निकल के आ रहा है डेल आर और डेल we, इसे हम कहते हैं माध्य विचलन, और यहाँ ये थीटा की वैल्यू कोणीय विचलन है। यहाँ ये इतना याद रख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं इस पर सवाल दिए गए हैं कि एक प्रिज्म के लिए विचलन कोण तीस डिग्री है, प्रिज्म कोण साठ है, तो पदार्थ का apvertnank ज्ञात करो। तो यहाँ पदार्थ का apvertnank ज्ञात करेंगे तो कैसे लिखेंगे, सबसे पहले विचलन कोण दे रखा है तो ये डेल दे रखा है हमें, प्रिज्म कोण की वैल्यू दे रखी है तो ये ए दे रखा है। पदार्थ का apvertnank ज्ञात करना कुछ कहा नहीं है तो हम इसे डायरेक्ट माध्य इस विचलन को क्या मानेंगे, तो इस विचलन को हम वैल्यू कम कंसीडर करके चलेंगे। तो फार्मूला यहाँ लिखा जाएगा म्यू बराबर, इसे लिख सकते हैं साइन आई, तो साइन आई में लिखा जाता है del M plus A divided by two, और डिवाइडेड बाई में यहाँ लिखा जाता है साइन ए बाई टू, तो ये लिखेंगे साठ बटा दो। सॉल्व कर देते हैं तो ऊपर बनेगा नब्बे बटे दो, पैंतालीस, पैंतालीस का मान होता है one by root two into sine तीस का मान होता है दो बटे एक, तो ये बन जाएगा रूट टू, और रूट टू की वैल्यू होती है one point four one four. तो ये हमारा आंसर निकल के आएगा। आगे बात करते हैं, अगला सवाल है किसी पतले प्रिज्म के लिए विचलन कोण दिया गया है, तो हम पतले प्रिज्म का सूत्र लगाएंगे A into mu minus one. ठीक है, अब पढ़ते हैं, विचलन कोण दिया गया है दस डिग्री, ए हमें पता नहीं है, प्रिज्म कोण ज्ञात करना, पदार्थ का apvertnank डेढ़ है तो एक दशमलव पाँच माइनस एक है, तो ये आधा बचेगा, तो दस बराबर निकल के आएगा ए इंटू आधा मतलब ए, तो ए की वैल्यू निकल के आएगी बीस डिग्री। ये हमारा आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल हमें दे रखा है कि कांच के लिए बैंगनी और लाल रंग के apvertnank दिए गए हैं, तो म्यू we दे रखा है कितना एक दशमलव छः तीन दो और म्यू आर दे रखा है एक दशमलव छः एक जीरो। ठीक है, कांच के पदार्थ की वर्ण विक्षेपण क्षमता बतानी है। तो अभी हम लोगों ने फार्मूला देखा, ओमेगा बराबर क्या होता है, इन दोनों का अंतर, तो इन दोनों के अंतर को अगर देखा जाए तो कितना बनेगा, तो ये बन जाएगा दो में से जीरो जाएगा दो बनेगा, तीन में से एक जाएगा यहाँ पर दो बन जाएगा। ठीक है, और ये बन जाएगा जीरो पॉइंट, यहाँ जीरो बनेगा डिवाइडेड बाय में। यहाँ पर हम माध्य निकालेंगे तो इसमें माध्य लिखा जाएगा तो किसका लिखा जा सकता है, तो इन दोनों का योग करेंगे, तो योग करेंगे तो बनेगा दो, यहाँ पर बन जाएगा चार, ये बनेगा छः छः बारह, और यहाँ एक एक दो एक तीन बन जाएगा। इसका करना है हमें आधा, तो इसका अगर हम आधा करेंगे तो ये वैल्यू कितनी बन जाएगी, एक बार में जाएगा। ठीक है, और ये वैल्यू बन जाएगी फिर बारह, दो छंग बारह बन जाएगा, दो दुन्नी चार बन जाएगा और दो एक कम दो बन जाएगा। तो यहाँ हम क्या रख सकते हैं, one point six two one minus का वन रखेंगे, इसे सॉल्व करेंगे तो zero point zero two two बनेगा, यहाँ पर एक घटाएंगे तो zero point six two one बनेगा। इसमें अगर हम पॉइंट हटाएं तो ये बन जाएगा बाईस, और डिवाइडेड बाय में छः सौ इक्कीस। इसको हम सॉल्व करेंगे तो ये वैल्यू निकल के आएगी तीन दशमलव पाँच गुणे दस की घात माइनस का दो। ये हमारे पास इसकी वर्ण विक्षेपण क्षमता निकल के आएगी। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और स्टार्ट करते हैं ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट प्रकाशिक यंत्र के बारे में। तो प्रकाशिक यंत्र में सबसे पहले हम बात करते हैं कि मानव नेत्र हमारा क्या होता है, मानव नेत्र कैसे काम करता है। तो हम लोग जानते हैं मानव नेत्र एक कैमरे की भांति व्यवहार करता है, कैमरे की भांति व्यवहार करता है। ठीक है, इसका जो व्यास होता है, व्यास वो लगभग में लिया जाता है दो दशमलव पाँच सेंटीमीटर। ठीक है, जो स्वस्थ आंख होती है उसका ये व्यास दिया गया है। बात किया जाए स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी, न्यूनतम दूरी, स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी का ये मतलब होता है कि कितनी मिनिमम दूरी तक हम बिना आंखों में तनाव के देख सकते हैं। तो पच्चीस सेंटीमीटर से अगर अधिक दूरी होगी तब तो ठीक है, अगर कम दूरी पर रखकर चीज़ों को हम अगर ऑब्जर्व करते हैं, देखते हैं, तो हमारी जो मांसपेशियां होती हैं, सिलरी मसल्स जो होती हैं, उन पर तनाव सबसे अधिक पड़ता है। तो ये दूरी होती है पच्चीस सेंटीमीटर। बात किया जाए कि दृष्टि विस्तार कहाँ तक होता है, या दूर बिंदु पहले लिख लेते हैं। दूर बिंदु, तो एक स्वस्थ नेत्र का जो दूर बिंदु होता है वो अनंत पर रहता है, दूर बिंदु अनंत पर स्थित होता है, अनंत पर स्थित होता है। ठीक है, आगे पॉइंट के बारे में बात करें कि इसका दृष्टि विस्तार कहां से कहां तक होता है। दृष्टि विस्तार, तो दृष्टि विस्तार का मीनिंग ये बनता है कि पच्चीस सेंटीमीटर से हम चीज़ों को देखना शुरू करते हैं और अनंत तक चीज़ों को देख पाते हैं। ठीक है, तो ये वैल्यू बन जाएगी अनंत तक। ठीक है, काफ़ी दूर तक की चीज़ों को हम देख सकते हैं, चांद तारों को भी देख सकते हैं। तो दृष्टि विस्तार हो गया। यहाँ पर और एक बात होती है जिसके बारे में हम बात करें कि कोई भी वस्तु अगर इसके सामने रखी जाती है तो इसमें जो प्रतिबिंब बनता है, प्रतिबिंब जो बनता है वो रेटिना पर बनता है। रेटिना स्क्रीन होती है, रेटिना पर बनता है। रेटिना में एक बिंदु होता है जिसको हम नाम दे देते हैं पीत बिंदु। इस पर अगर प्रतिबिंब बनता है तो सर्वाधिक स्पष्ट होता है, सर्वाधिक स्पष्ट दिखाई देता है। ठीक है, एक अंध बिंदु होता है जिस पर कोई भी लाइट अगर इंसिडेंट होती तो वहां एब्जॉर्ब कर ली जाती है, अवशोषित कर ली जाती है। इसमें और एक बात करें कि जो मानव नेत्र होता है, मानव नेत्र, ये मानव नेत्र फोकस दूरी को स्वयं समायोजित कर सकता है। फोकस दूरी को मानव नेत्र lens के बारे में यहाँ बात कर रहे हैं कि मानव नेत्र का जो lens होता है फोकस दूरी को स्वयं समायोजित कर सकता है, स्वयं समायोजित कर सकता है, समायोजित करता है, तो समायोजित करता है। इसकी क्षमता को कहते हैं हम समंजन क्षमता, समंजन क्षमता कहा जाता है, accommodation power of human eye कहते हैं इसे। तो मानव नेत्र के बारे में इतनी चीजें हम याद रखेंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं और इसका रिप्रेजेंटेशन हम ऐसा करते हैं, ऐसा बना लेते हैं। ये है हमारा मानव नेत्र, प्यारा सा मानव नेत्र, ठीक है, जिसमें ये काम करता है हमारे पास नेत्र lens का, नेत्र lens होता है, ठीक है। इसका व्यास यहां से यहां तक का जो दिया जाता है ये व्यास वो टू पॉइंट फाइव सेंटीमीटर के अप्रॉक्स होता है, ठीक। आगे हम इनके दोषों के बारे में एक एक करके बात करें तो सबसे पहले जो दोष उत्पन्न होते हैं, स्वस्थ नेत्र में तो ठीक देख लिया कि पच्चीस से अनंत तक देख सकता है। निकट दृष्टि दोष के बारे में बात करें तो निकट दृष्टि दोष में निकट की वस्तु स्पष्ट दिखाई देती है, स्पष्ट दिखाई देती है, परंतु दूर की वस्तु स्पष्ट दिखाई नहीं देती, स्पष्ट दिखाई नहीं देती, ठीक है। तो अगर ये स्पष्ट दिखाई नहीं देंगी तो उसमें क्या होगा, निकट दृष्टि दोष होगा। निकट दृष्टि दोष का कारण क्या होता है, तो कारण इनका ये होता है कि मानव नेत्र lens, जो आंख होती है उसके नेत्र lens तथा रेटिना के मध्य की दूरी क्या हो जाती है, बढ़ जाती है, बढ़ जाती है, जिसके कारण ये दोष उत्पन्न होता है। बात करें कि इसका निवारण कैसे किया जा सकता है, निवारण कैसे कर सकते हैं, तो इसका निवारण किया जा सकता है उचित फोकस दूरी, उचित फोकस दूरी तथा उचित क्षमता के अवतल lens द्वारा, अवतल lens द्वारा। तो इतनी बातें इसमें याद रखेंगे। अब इसका फिगर बना के देखना चाहें तो देख सकते हैं। अगर एक कोई स्वस्थ मानव नेत्र होगा, मनुष्य होगा, तो उसके लिए क्या है कि इस निकट की चीज़ें आप दिखाई देंगी, ठीक से दिखेंगी वो। यहाँ पर अगर कोई वस्तु रखी गई है एन पर, ये रखी गई वस्तु, यहाँ से जो किरणें जाएंगी ये रेटिना पर जाकर के फोकस होंगी और रेटिना पर हमें मिल जाएंगे, मिलती हुई दिखाई देंगी, मिलेंगी, तो कहेंगे कि यहाँ पर इनका प्रतिबिंब बन रहा है। ये तो स्वस्थ नेत्र हो गया, स्वस्थ नेत्र। लेकिन जब निकट दृष्टि दोष उत्पन्न हो जाता है तो उसके लिए क्या किया जाता है, तो यहाँ पर कुछ ऐसा प्रतिबिंब बनता है। यहाँ पर जो किरणें आ रही होती, मान लेते हैं वो काफ़ी दूरी से किरणें आ रही हैं, अनंत से भी आ सकती हैं, या सिंपल काफ़ी दूर कोई बिंदु ले लेते हैं, उस बिंदु के बारे में भी बात कर सकते हैं। यहाँ से किरणें आ रही हैं, अब इन किरणों के बारे में बात करें, ऐसी किरणें गईं, ऐसी किरणें गईं, इनके बीच की दूरी बढ़ जाती तो ये पहले ही मिल जाती हैं। ये ऐसा हुआ, अब यहीं पहले ही मीट कर गई, तो यहाँ जो प्रतिबिंब बनना चाहिए था स्पष्ट, वो स्पष्ट नहीं बनता है, ब्लर नजर आता है, ब्लर हो जाता है। ठीक है, इसको दूर करने का तरीका क्या है? इसको दूर करने का तरीका है कि अगर हमारे पास ये मानव नेत्र है, यहाँ पर ये नेत्र lens है, यहाँ पर जो वस्तु रखी गई थी जिससे हम किरणें भेज रहे थे, इससे किरणें तो जानी चाहिए, लेकिन हम यहाँ पर अगर हम अवतल lens रख देते हैं तो पहले ये ऐसी किरणें जा रही थी ऐसी, ठीक है, और ये यहाँ कहीं पर पहले मिल जा रही थी। अब ये क्या करेगा, इनको थोड़ा क्या कर देगा, ऊपर की तरफ भेज देगा, इधर की तरफ भेज देगा, और फिर जब ये यहाँ से चलेंगी तो अब ये यहाँ पर जाने के बाद यहाँ कहीं पर मिलेंगी, तो ये इधर की तरफ जाएंगी, तो यहाँ से जाने के बाद जब इस पर आपतित होंगी तो यहाँ पर जाकर के मिलेंगी, रेटिना पर जाकर के मिलती हैं। तो ये हो गया निकट दृष्टि दोष निवारण के लिए उचित फोकस दूरी तथा उचित क्षमता के अवतल lens का प्रयोग किया जाता है। सवाल लगाने के लिए हम यहाँ कोई फार्मूला बनाएंगे नहीं, क्योंकि सवाल हम बिना फार्मूलों के लगाएंगे, सिर्फ lens का सूत्र याद होगा, सवाल लग जाएगा। ठीक है, आगे है दूरदृष्टि दोष। तो दूर में क्या होता है, दूर की वस्तुएं स्पष्ट दिखाई देती हैं, दूर की वस्तुएं स्पष्ट दिखाई देती हैं, दिखाई देती हैं, परंतु समीप की वस्तु स्पष्ट दिखाई नहीं देती, दिखाई नहीं देती हैं। तो अगर ये स्पष्ट दिखाई नहीं देंगी तो इनको हमें क्या करना है, देखना है। तो इनके देखने के लिए क्या प्रयोग किया जाता है, तो इनका कारण लिख लेते हैं सबसे पहले कि इनका कारण क्या होता है। तो कारण ये होता है कि नेत्र lens नेत्र lens तथा रेटिना के मध्य दूरी कम हो जाती है, दूरी कम हो जाती है। तो अगर दूरी कम हो जाएगी तो ये रेटिना के पीछे जाकर के मिलेंगी। इनका निवारण निवारण कैसे किया जाता है, तो इनका निवारण करने के लिए उचित फोकस दूरी, उचित फोकस दूरी तथा उचित क्षमता के उत्तल lens का प्रयोग किया जाता है, उत्तल lens का प्रयोग करते हैं। ठीक है, फिगर बना लेते हैं इसका। तो सबसे पहले देखते हैं कि ये कोई अगर ह्यूमन आई है जिसको दूरदृष्टि दोष पहले से है, ये यहाँ पच्चीस सेंटीमीटर तक की चीज़ों को देख पाता था, पच्चीस सेंटीमीटर तक की चीज़ों को देख पाता था, हेल्दी था। यहाँ से किरणें जा रही थी, यहाँ से किरणें जा रही थी, ये स्वस्थ नेत्र है, ये यहाँ किरणों को मिलाएगा और ये प्रतिबिंब बनेगा। ठीक है, लेकिन अगर जब इसमें दोष उत्पन्न हो जाएगा, दूरदृष्टि दोष, तो अब क्या होगा, तो यहाँ से जो किरणें जाएंगी, एन से जो किरणें जाएंगी वो क्या होंगी, यहाँ पर जाएंगी, ऐसे जाएंगी, फिर यहाँ कहीं पीछे मिलेंगी। ठीक है, लेकिन अगर इससे यहाँ कहीं पर कोई बिंदु ले लिया जाए, मान लेते हैं एन डैश है, ये एन डैश है, अब यहाँ से किरणें अगर भेजी जाएं, यहाँ से किरणें भेजी जाएं तो वो रेटिना पर मिल जाती हैं, तो वो रेटिना पर मिल जाती हैं। तो यहाँ तक की जो दूरी थी वो तो पच्चीस सेंटीमीटर थी। मान लेते हैं कि अब वो पच्चीस सेंटीमीटर वाला बिंदु कहीं एक्स दूरी पर चला गया, तो एक्स सेंटीमीटर की ये दूरी हो गई मान लिया। तो कह रहे हैं कितनी क्षमता और कितनी फोकस दूरी का हमें lens प्रयोग करना चाहिए। तो इसका निवारण का फिगर पहले बना लेते हैं, फिर बाद में उसके बाद कर लेंगे हम। तो निवारण का फिगर कैसे बनेगा, ये हो जाएगा हमारे पास मानव नेत्र, ये नेत्र lens हो गया। यहाँ पर हम क्या करेंगे कि जो किरणें जा रही थी पच्चीस सेंटीमीटर वाली, वो यहाँ पर जा रही थी ऐसे और फिर मिल नहीं रही थी। अब की बार क्या होगा, जब बीच में हम lens रख देंगे तो ये क्या करेगा, यहाँ से किरणें आएंगी, ऐसे आएंगी, ये क्या करेगा, इनको थोड़ा समेट देगा, ऐसे थोड़ा समेट देगा और सिमट कर जब जा करके यहाँ गिरेंगी तो ये रेटिना पर मिल जाएंगी। ठीक है, सूत्र कब कैसे बनाना चाहें तो हमें या पता है u की वैल्यू माइनस पच्चीस सेंटीमीटर, पच्चीस सेंटीमीटर पर रखी वस्तु को हम देखना चाहते हैं। वस्तु कहाँ पर रखी, ये पच्चीस सेंटीमीटर पर वस्तु रखी गई, उसे पढ़ना चाहते हैं, लेकिन उसे हम एक्स सेंटीमीटर पर होगी तभी देख पाते हैं, मतलब जो प्रतिबिंब बनेगा वो माइनस एक्स सेंटीमीटर पर बनेगा। तो यहाँ से फोकस दूरी निकाल सकते हैं, कोई फार्मूला नहीं याद रखना है। ठीक है, आगे बात करते हैं जरा दृष्टि दोष और अबिंदुकता के बारे में। तो सबसे पहले जरा दृष्टि दोष के बारे में बात करें तो ये वृद्धावस्था में उत्पन्न होता है, वृद्धावस्था में उत्पन्न होता है और इसका कारण होता है कि जो मांसपेशियां होती हैं, मांसपेशियां जिनसे नेत्र lens बना होता है, वो मांसपेशियां ढीली हो जाती हैं, ढीली हो जाती हैं और मांसपेशियां ढीली होने की वजह से वो अपने आप को समायोजित नहीं कर पाती, lens अपनी फोकस दूरी को कम ज़्यादा नहीं कर सकता, तब ये दोष उत्पन्न होता है। इस दोष में ना तो निकट की वस्तुएं दिखाई देती हैं स्पष्ट, ना तो निकट, ना ही दूर की वस्तुएं स्पष्ट दिखाई देती हैं, स्पष्ट दिखाई देती हैं। ठीक है, इसके निवारण के लिए हम द्विफोकसी lens का प्रयोग करते हैं, द्विफोकसी lens का उपयोग करते हैं। उपयोग से दूर किया जा सकता है, दूर किया जा सकता है। मतलब कि निकट को निवारित करने के लिए अलग lens, दूर दृष्टि दोष को निवारित करने के लिए निवारण करने के लिए अलग lens, दोनों lens एक साथ लगाए जाएंगे तो जरा दृष्टि दोष का निवारण किया जा सकता है। बात करें अबिंदुकता, तो अबिंदुकता का ये मतलब होता है कि यहां पर कार्निया पूर्णतः गोल नहीं होती। कार्निया पूर्णतः जब गोल नहीं होती, कार्निया पूर्णतः गोल नहीं होती तो ये दोष उत्पन्न होता है। इसमें हमें क्षैतिज तथा ऊर्ध्वाधर दोनों एक साथ नहीं दिखते, दोनों एक साथ नहीं दिखते। क्षैतिज लाइनें हैं, ऊर्ध्वाधर लाइनें, तो दोनों एक साथ नहीं दिखेंगी। इनके निवारण के लिए बेलनाकार lens का उपयोग किया जाता है, बेलनाकार lens का उपयोग किया जाता है, उपयोग किया जाता है। ठीक है, तो ये हो गए मानव नेत्र के दोष की कौन कौन से दोष होते हैं। इनमें दोनों में सवाल बनते हैं, जरा दृष्टि दोष और निकट दृष्टि दोष में। बिना हम इनके कोई डेरिवेशन के सिर्फ lens का फार्मूला प्रयोग करके कैसे लगाते हैं उनके बारे में भी हम बात करेंगे। तो अब बात करते हैं कि सरल सूक्ष्मदर्शी क्या होता है, सरल सूक्ष्मदर्शी की आवर्धन क्षमता कैसे लिखी जाती है। तो हम लोग lens के बारे में ये आइडिया तो रखते हैं कि अगर lens के कहाँ पर, अगर मान लेते हैं ये कोई उत्तल lens है, इस उत्तल lens के कहाँ पर वस्तु को रखा जाए जिससे कि ये वस्तु का बड़ा प्रतिबिंब हमें दिखाएगा। तो हम जानते हैं कि जब वस्तु फोकस और प्रकाशिक केंद्र के बीच में उपस्थित होती है, जैसे ये lens है, इस lens का यहाँ प्रकाशिक केंद्र कहीं पर होगा जिसे हम सी से लिखते हैं, और यहाँ कहीं पर इसका फोकस होगा जिसे हम कैपिटल एफ से लिखते हैं। तो अगर इनके बीच में वस्तु को रखा जाए, यहाँ कहीं पर वस्तु को रखा जाए तो प्रतिबिंब बना सकते हैं हम लोग, प्रतिबिंब बना सकते हैं। ऐसे लाइनें जाएंगी किरणें, और ये टकराने के बाद कहाँ से जाएंगी, इधर वाले फोकस से पास हो जाएंगी। ठीक है, ये हो गई किरणें। अब दूसरी प्रकाश की किरण कहाँ से गुजरेगी, तो यहाँ से गुजर जाएगी। अब ये आगे फैलती हुई दिख रही हैं, इनको पीछे बढ़ाया जाए तो यहाँ कहीं पर मिलती हुई नजर आएंगी हमें ऐसा। तो यहाँ पर हमें एक आभासी प्रतिबिंब मिलेगा, तो ये आभासी प्रतिबिंब मिलेगा। ये अगर ए है, ये बी है, तो ये मिल जाएगा हमें ए डैश बी डैश, आभासी और सीधा और बड़ा प्रतिबिंब मिलेगा। अब अगर यहाँ से यहाँ तक की दूरी को हम लोग डी लिख देते हैं, डी पर देखना चाहते हैं अंतिम प्रतिबिंब को हम, तो यहाँ आवर्धन क्षमता जो लिखी जाती है, आवर्धन क्षमता उसको हम कैपिटल एम से डिनोट करते हैं और इसे लिखते हैं one plus D divided by में एफ लिखा जाता है। एफ क्या होती है, जो भी यहाँ पर lens होगा इस lens की फोकस दूरी होती है। तो ये इस तरह से फार्मूला लिखा जाता है आवर्धन क्षमता, ठीक है। अब आगे हम लोग बात करते हैं कि संयुक्त सूक्ष्मदर्शी की आवर्धन क्षमता कैसे लिखी जाती है। तो हम लोग जानते हैं कि जो आवर्धन क्षमता लिखी जाती है वो दो अलग अलग केस के लिए लिखी जाती है। तो जब अंतिम प्रतिबिंब अंतिम प्रतिबिंब प्रतिबिंब कहां पर बनता हो, स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर बनता हो, मतलब कैपिटल डी पर बनता हो, तो इस केस में जो आवर्धन क्षमता लिखी जाती है, आवर्धन क्षमता, इसे हम कैपिटल एम से डिनोट करते हैं, अभी लिखा, ये बराबर लिखा जाता है माइनस का वी ओ डिवाइडेड बाई में यू ओ, और यहाँ लिखते हैं one plus D divided by में एफ ई, ऐसा लिखा जाता है, ठीक है। और इस केस में जो लंबाई होती है, सूक्ष्मदर्शी की लंबाई, सूक्ष्मदर्शी की जो लंबाई लिखी जाती है, सूक्ष्मदर्शी की लंबाई बराबर, इसको हम कैपिटल एल से डिनोट करते हैं, ये लिखा जाता है V O plus U E, इस तरह से हम लिखते हैं, ठीक है। दूसरे केस के बारे में अगर बात की जाए, जब अंतिम प्रतिबिंब जब अंतिम प्रतिबिंब कहां पर बन रहा हो, तो जब अंतिम प्रतिबिंब अनंत पर बनता है, अनंत पर बनता है, तो हम यहाँ क्या लिखते हैं, तो हम लिखते हैं कि आवर्धन क्षमता जो m बराबर होगी वो minus V O upon U O लिखी जाएगी, यहाँ पर d divided by F E लिखते हैं, और जो L लिखा जाएगा वो होगा वी ओ प्लस में यहाँ एफ ई लिखेंगे हम। तो ये हमारे पास दो अलग अलग फार्मूले काम करते हैं, लंबाई के लिए, आवर्धन क्षमता के लिए, ठीक है। आगे अब हम लोग बढ़ते हैं, तो आगे है खगोलीय दूरदर्शी की आवर्धन क्षमता। तो हम लोग जानते हैं खगोलीय दूरदर्शी के बारे में कि यहां पर भी ए जब प्रतिबिंब जब प्रतिबिंब कहां पर बनता हो, डी पर प्राप्त हो, तो डी पर अगर प्राप्त होता तो इसके लिए जो आवर्धन क्षमता लिखी जाती है माइनस का F O upon F E लिखी जाती है, वन प्लस, यहां पर देखो फार्मूले में क्या था, F D divided by F E, यहां पर लिखा जाता है एफ ई बाई डी, इस तरह से हम लिखते हैं। और इस केस में जो लंबाई होती है उसे F O plus U E लिखा जाता है, ठीक है। और दूसरे केस के बारे में अगर बात किया जाए, बी नंबर, जब अंतिम प्रतिबिंब जब अंतिम प्रतिबिंब कहां पर बन रहा हो, अनंत पर बने, अनंत पर प्राप्त हो। तो अगर अनंत पर प्राप्त होता है तो आवर्धन क्षमता को सिंपल लिखा जाता है माइनस का F O upon F E, और लंबाई लिखी जाती है यहाँ से F O plus F E. ये हमारे पास फार्मूले काम करते हैं, तो ये फार्मूले याद रखेंगे, सवाल लग जाएंगे। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं हम लोग और बात करते हैं कुछ सवालों के बारे में। जैसे अभी हमने कहा कि निकट दृष्टि दोष हो या दूरदृष्टि दोष हो, कोई फार्मूला हम याद नहीं रखेंगे, वहां डेरिवेशन का lens का सूत्र लगाएंगे और निकाल लेंगे आंसर। तो कह रहे हैं एक निकट दृष्टि दोष वाला व्यक्ति तीस सेंटीमीटर से अधिक की दूर की वस्तु को स्पष्ट नहीं देख सकता, मतलब तीस से ज्यादा वो नहीं देख सकता। तो ये है उसका नेत्र, ये हो गया इसका मानव नेत्र का नेत्र lens. कह रहे हैं तीस से ज्यादा नहीं देख सकता, मतलब तीस तक तो देख सकता है, यहां तक ये देख सकता है, तो ये पॉइंट हो गया देख सकता है, देख सकता है। तो अगर कोई प्रतिबिंब यहां बनेगा तो ये देख लेगा। कह रहे हैं कि अनंत पर स्थित वस्तु को ये देखना चाहता है। अनंत पर वस्तु जो उपस्थित होगी, यहां कहीं पर मान लेते हैं कि यहां कहीं पर ये अनंत है, अनंत है, इस पर उपस्थित वस्तु को देखना चाहता है। तो एक ऐसा lens प्रयोग करें ना कि अनंत का प्रतिबिंब यहां बना दे। यहां पर वस्तु है, उसका प्रतिबिंब अगर यहां बन जाए, प्रतिबिंब यहां पर अगर बन जाए तो ये आंख इसे बहुत आसानी से देख सकती है। ठीक है, तो वस्तु रखी गई अनंत पर, तो यू हो गया हमारे पास माइनस अनंत या अनंत लिख लेते हैं। प्रतिबिंब कहां बनाना है, तो नेत्र से कितनी दूरी तक देख सकता है, तीस से अधिक नहीं देख सकता, तीस तक देख सकता है। तो ये देख सकता है कहां तक, तो माइनस तीस सेंटीमीटर तक देख सकता है। ठीक है, बाईं तरफ ही है, तो हमें एफ बताना है कितना निकल के आएगा। तो एफ की वैल्यू देखो यहां से माइनस तीस सेंटीमीटर ही निकल के आने वाली है। ठीक है, ये माइनस तीस सेंटीमीटर ही निकल के आएगी, क्योंकि अगर हम फार्मूला यूज करेंगे, कौन सा फार्मूला यूज करेंगे, one by F is equal to one by V minus one by U, तो ये वैल्यू तो हो जाएगी वन बाई एन जीरो बनेगा, तो यहाँ से वैल्यू निकल के आएगी। एफ हमारे पास पता है नहीं, वन बाई we हमें पता है कितना है, माइनस का तीस है, तो यहाँ से एफ की वैल्यू कितनी आएगी, तो माइनस का तीस सेंटीमीटर ही निकल के आएगा। कोई भी हमें कॉन्सेप्ट यूज नहीं करना है, डायरेक्ट हम लगा लिया करेंगे सवालों को। आगे आगे सवाल दे रखा है, दूरदृष्टि दोष वाले व्यक्ति का निकट बिंदु एक सौ पचास सेंटीमीटर की दूरी पर चला गया। ठीक है, वह पच्चीस सेंटीमीटर की दूरी पर रखी वस्तु को पढ़ना चाहता है, मतलब कि ये ऐसा है, मानव नेत्र ऐसा है, यहां कहीं पर ऐसी बात कर रहा है ये, यहां पर है एन जिसकी दूरी हम लोग जानते हैं कितनी होती है, कैपिटल डी, जो कि पच्चीस सेंटीमीटर लिखी जाती है। अब ये देख कहां सकता है, तो ये देख देखना चाहता है पच्चीस सेंटीमीटर की दूरी को, लेकिन ये जो देख पा रहा है वो कितने को देख पा रहा है, तो ये देख पा रहा है एक सौ पचास सेंटीमीटर को। तो अब की बार जो हमारा प्रतिबिंब बनेगा वो यहाँ बनेगा, तो हम यहाँ पर इमेज फॉर्म कराएंगे, ये यहाँ पर इमेज फॉर्म होगी, प्रतिबिंब बनेगा जिसकी वजह से चीज़ों को देख पाएगा। वस्तुएं हमें इस बार यहाँ रखनी है क्योंकि इसकी वस्तु को देखना चाहता है। तो कोई एक ऐसा lens प्रयोग करेंगे जो इस वस्तु के प्रतिबिंब को यहां बना दे, इसका प्रतिबिंब यहां पर बना दे। तो इसका प्रतिबिंब अगर यहां पर हम बनाएंगे तो क्या लिखेंगे, u बराबर हमें कितना देना है, माइनस का पच्चीस सेंटीमीटर लिख दिया। v बराबर हमें कितना बनाना है, तो माइनस डेढ़ सौ सेंटीमीटर बनाना। f निकाल सकते हैं अब यहां से सिंपल। तो one by F is equal to one by V, V कितना है वन बाई माइनस का डेढ़ सौ, माइनस माइनस वन बाई एक सौ पच्चीस बन जाएगा। पच्चीस छः से छः करा देते हैं तो ये बन जाएगा, देखो छः माइनस एक बटा डेढ़ सौ, तो ऊपर बनेगा पाँच बटा डेढ़ सौ, और ये पाँच छक्का तीस, तो ये तीस आएगा, वैल्यू निकल के आएगी प्लस का तीस सेंटीमीटर। आगे सवाल दे रखा है कि एक संयुक्त सूक्ष्मदर्शी की नेत्रिका तथा अभिदृश्य की फोकस दूरियां दे रखी हैं। तो हमारे पास ये वैल्यू क्या है, तो ये है नेत्रिका, तो इसे हम लिखेंगे एफ ई, और ये हमारे पास एक नहीं यहाँ दो सेंटीमीटर दिया गया है, तो याद रखेंगे ये दो सेंटीमीटर है हमारे पास वैल्यू, ये है दो सेंटीमीटर, तो दो सेंटीमीटर है ये। तो दो सेंटीमीटर क्या लिखा जाएगा, तो हम दो सेंटीमीटर लिखेंगे एफ ओ बराबर में दो सेंटीमीटर प्लस का, और एफ ई बराबर छः दशमलव दो पाँच सेंटीमीटर प्लस का लिखेंगे, ठीक है। और इनके बीच की दूरी जो एल दे रखा है वो दे रखा है पंद्रह सेंटीमीटर। और अभिदृश्यक से वस्तु की दूरी बतानी है, तो अभिदृश्यक से वस्तु की जो दूरी लिखी जाती है वो क्या लिखते हैं, यू ओ। ये यू ओ बताना है ताकि अंतिम प्रतिबिंब अनंत पर बने। तो हम लोग जानते हैं L बराबर formula V O plus F E, यही तो लगाते हैं। L बराबर यहां पंद्रह लिखेंगे, जब प्रतिबिंब अनंत पर बनता तब ऐसा होता है। वी ओ हमें पता नहीं है, प्लस यहां पर F E के बारे में बात करें तो F E हमें कितना दे रखा है, तो छह दशमलव दो पाँच दे रखा है। अब अगर इसमें से घटाएंगे तो वी ओ की वैल्यू कितनी बनेगी, नौ, नौ माइनस का बनेगा जीरो पॉइंट पच्चीस, तो ये बन जाएगा आठ दशमलव पचहत्तर सेंटीमीटर, ये पॉजिटिव वैल्यू निकल के आएगी, ठीक है। अब हमारे पास ये पता है कि वस्तु का प्रतिबिंब कहाँ बन रहा है, तो वी ओ की वैल्यू हमारे पास आठ दशमलव पचहत्तर है सेंटीमीटर में। एफ ओ की वैल्यू हमें दे ही रखी, तो एफ ओ हमें दे रखा है दो सेंटीमीटर, तो हम हम यहाँ से निकाल सकते हैं ना यू ओ कितना निकल के आएगा। तो सॉल्व करते हैं, one by F O is equal to one by U O minus one by V O. One by F O पता है दो centimetre, one by U O लिखा जाए तो क्या लिख सकते हैं, तो इसे लिख सकते, ये दिया ही नहीं गया है, U O minus one by U, ये क्या लिखा गया है, One by F is equal to one by V minus one by U होता है। तो वन बाई वी ओ हमें पता है आठ दशमलव सात पाँच minus one by U O बनेगा। अब इसमें हम सॉल्व कर दें वैल्यू इसे तो क्या निकल के आएगा, one by U O is equal to यहाँ बन जाएगा एक बटे आठ दशमलव सात पाँच माइनस एक बटे दो बनेगा, ठीक है। और इससे हम अगर सॉल्व कर देते हैं you not बराबर, इसे सॉल्व किया जाए तो कितना लिखा जा सकता है, तो ये वैल्यू यहाँ से मल्टीप्लाई भी कराना चाहें करा सकते हैं। ये बन जाएगा two minus eight point seven five divided by, ये वैल्यू बन जाएगी यहाँ पर आठ दूनी सोलह बनेगा, ये वैल्यू आठ दूनी सोलह बना लेगी और यहाँ बनेगा पचहत्तर का डबल डेढ़ सौ बनेगा, तो ये बन जाएगा सोलह एक और ये बन जाएगा पाँच, तो ये बनेगा सत्रह पॉइंट पाँच। तो इसे हम लिख देते हैं सत्रह पॉइंट पाँच, ठीक है, ये वैल्यू आएगी। अब इसको हम सॉल्व कर देते हैं तो दो में से जब घटाएंगे तो ये बनेगी वैल्यू माइनस का छः दशमलव सात पाँच बटा सत्रह दशमलव पाँच। अब अगर इसे सॉल्व कर देते हैं यूओ की वैल्यू तो कितनी बार में चली जाएगी ये वैल्यू, तो ये लगभग में डेढ़ सौ लिखा है, डेढ़ सौ का डबल जाएगा तो ये वैल्यू लगभग में निकल के आएगी टू पॉइंट फाइव नाइन और माइनस चिन्ह यहाँ पर भी आएगा, तो इतने सेंटीमीटर ये वैल्यू निकल के आएगी। आवर्धन क्षमता निकालना चाहें तो आवर्धन क्षमता भी निकाल सकते हैं। फार्मूला क्या होता है तो हम जानते हैं बराबर माइनस का V O upon U O और यहाँ पर one plus D upon F E लिखा जाता है। तो फार्मूला लगाएंगे माइनस का वी ओ की वैल्यू क्या है हमारे पास, तो वी ओ की वैल्यू है आठ दशमलव पचहत्तर और डिवाइडेड बाई में यू ओ की वैल्यू कितनी निकल के आई है तो वो माइनस का दो दशमलव पाँच नौ निकल के आया है। वन प्लस डी, डी कितना है, डी तो पच्चीस होता है और डिवाइडेड बाय में एफ ई की वैल्यू, तो एफ ई की वैल्यू दे रखी है छः दशमलव दो पाँच। इसे फर्दर सॉल्व करेंगे तो ये वैल्यू मिल जाएगी हमें थर्टीन पॉइंट फाइव वन, ठीक है, सॉल्व कर लेंगे आंसर मिलेगा। एक और क्वेश्चन दे रखा है, इसे भी सॉल्व कर लेते हैं। कह रहे हैं कि एक खगोलीय दूरदर्शी की आवर्धन क्षमता पंद्रह दे रखी है, तो आवर्धन क्षमता इस बार पंद्रह हमें दे दिया है। अभिदृश्यक और नेत्रिका के बीच की दूरी दे रखी है, अभिदृश्यक और नेत्रिका के बीच की दूरी भी पता है। तो कह रहे हैं यदि दोनों lens उत्तल हो तो उनकी अलग अलग फोकस दूरियां ज्ञात करो, ठीक है, खगोलीय दूरदर्शी है ऐसा सब कुछ कहा गया है। तो हम लोग फार्मूला लगाते हैं आवर्धन क्षमता का, एम बराबर minus F O upon F E, ठीक है, माइनस लगाते हैं क्योंकि प्रतिबिंब उल्टा बनता है। यहाँ पर मैग्नीट्यूड वाइज लिखना चाहें तो मैग्नीट्यूड वाइज लिख सकते हैं, कोई बात खास नहीं है। तो ये बनेगा F O upon F E, ठीक है। तो m के बारे में बात करें तो ये पंद्रह दे रखा है, यहाँ पर एफ ओ बन जाएगा, यहाँ एफ ई लिखेंगे तो यहाँ से एफ ओ की वैल्यू निकल के आएगी पंद्रह एफ ई। ऐसा सॉल्व कर दिया। कह रहे हैं नेत्रिका के और उनके बीच की दूरी दे रखी है, तो हम जानते हैं कि F O plus F E होती है दूरी, और ये कितना दे रखा है तो ये हमें दे रखा है अस्सी सेंटीमीटर। तो यहां से F O plus F E है, ये कोई एक एफ ई लिख लेते हैं, तो मान लेते हैं इसे हम एफ ई लिख लिया, तो एफ ओ की वैल्यू यहाँ रख देते हैं, तो पंद्रह एफ ई यहाँ से और प्लस एफ ई बराबर अस्सी, तो एफ ई बराबर कितना आएगा, तो सोलह पाँच सेंटीमीटर निकल के आ जाएगा ये एफ ई की वैल्यू, और एफ ई पाँच आएगा तो एफ ओ की वैल्यू कितनी आएगी, पचहत्तर सेंटीमीटर निकल के आ जाएगी। तो इस तरह से सिंपल सवाल था, लगा सकते हैं। अनंत पर प्रतिबिंब बन रहा होगा, ऐसा हम यहाँ पर कंसीडर करेंगे तब आंसर निकल के आएगा। तो ये कंप्लीट रे ऑप्टिक्स था, किरण प्रकाशिकी था, पूरा मिला के तेरह में पूछा जाता तो उसका एक पार्ट हम लोग आज कवर कर चुके हैं। अगले पार्ट में जब हम मिलेंगे तो बात करेंगे तरंग सिद्धांत के बारे में, जिसमें हम हाइगेंस का तरंग सिद्धांत पढ़ेंगे, व्यतिकरण विवर्तन के बारे में पढ़ेंगे। तो इस क्लास को रिवाइज करें। मिलते हैं अगली क्लास में किरण प्रकाशिकी के लिए। Till then wish you all the best.